Hello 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 बच्चों, क्या मेरी आवाज आप सबको आ रही है? Am I audible to every one of you? Am I audible to every one of you? Hello बच्चों, मेरी आवाज आ रही है सबको? अगर आ रही है तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में थम्स अप कर दो ताकि आज हम reproduction in animals शुरू कर सके, ठीक है? Am I audible? Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening everyone. Good evening everyone. कैसे हो सब? बढ़िया। संडे को पढ़ना पड़ रहा है ना, कोई बात नहीं बेटा, एग्जाम्स आ रहे हैं ना, थोड़ी बहुत हमें स्टडी करना है। और आज का जो ये बेटा चैप्टर है, it is one of the most interesting plus one of the most important chapter of class 8, है ना। इसी चैप्टर की आगे जाकर हम क्या देखेंगे इन डिटेल क्लास 10 में, और उसके बाद अगर आप Biology ले लोगे, ठीक है, तो उसके बाद क्या होगा, क्लास 12 में दोबारा स्टडी करेंगे, that is reproduction in animals. अब यहाँ पे बेटा एकदम बेसिक चीजें हम स्टडी करेंगे class 8 में, ठीक है। आ, बच, कुछ बच्चे कह रहे हैं वॉइस स्लो आ रहा है, वॉइस स्लो आ रही है मेरी या ठीक आ रही है, मस्त आ रही है? मस्ती आ रही होगी, स्लो नहीं आ रही होगी, है ना। ओके, सो देखो बेटा, आज के इस लेक्चर में सबसे पहले हम क्या स्टडी करेंगे, reproduction क्या होता है, ठीक है, व्हाट इज reproduction. फिर हम क्या स्टडी करेंगे, हम बेटा फिर उसके बाद स्टडी करेंगे reproduction के types, asexual reproduction, sexual reproduction. फिर थोड़ा इन डिटेल स्टडी करेंगे असेक्सुअल reproduction, और बाद में बेटा हम स्टडी करेंगे sexual reproduction. तो शुरू करें, शुरू करें। वॉइस ओपी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल समझ गई मैं, मैं आपके भावनाओं को समझ पा रही हूँ। ओके, तो चलो बेटा शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। फटाफट से थोड़ी बहुत पढ़ाई करते हैं, फिर हैप्पी संडे करते हैं। तीनों पॉइंट मैंने बता दिया है किन किन चीजों की हम स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं what is reproduction and why it is important. बेटा अगर आप देखोगे, आप बिना खाना खाए जिंदा नहीं रह पाओगे, भाई भूखे मर जाएंगे, है ना। ठीक उसी तरीके से बेटा हम बिना एनर्जी के जिंदा नहीं रह पाएंगे। अगर हमारी बॉडी में एनर्जी नहीं होगी तो क्या होगा? ये जो लंबे लंबे कमेंट आ रहे हैं ना फटाफट से, ये सारे कमेंट नहीं लिख पाओगे आप, टाइप नहीं कर पाओगे। ये जो मैं आपके सामने बेटा पिछले 2 मिनट से पचर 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 कर रही हूँ ना, मैं नहीं कर पाऊंगी। क्यों? क्योंकि मुझे उसमें एनर्जी नहीं होगा। तो बिना खाना खाए, बिना एनर्जी के, बिना बेटा एक्सक्रेशंस के हम जिंदा नहीं रह सकते। हम क्या होंगे, हमारा काम खल्लास हो जाएगा, है ना, तो हम जिंदा नहीं रह पाएंगे। बट, बट reproduction के बिना भी ऑर्गेनिज्म जिंदा रह सकते हैं, है ना। reproduction के बिना भी बेटा, reproduction के बिना ऑर्गेनिज्म जिंदा रह सकते हैं। देन वाई ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस? तो फिर भी ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस क्यों करते हैं?
तो यहाँ पे अगर आप देखोगे बेटा, देखिए reproduction is not essential for life, ठीक है, जिंदा रहने के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस करते हैं। काहे भाई, बावले हो गए हैं का? नहीं, reproduction is the process of producing organism like themselves. ये एक बेटा ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू ऑर्गेनिज्म अपने ही तरह ऑर्गेनिजम्स को क्रिएट करते हैं, अपनी ही तरह ऑर्गेनिजम्स को प्रोड्यूस करते हैं। और इससे उनका क्या फायदा होता है? क्या फायदा होता है उससे उनका, ऑर्गेनिजम्स का क्या फायदा होता है? फायदा ये होता है कि it is essential for the continuation of species. अपने आप को जिंदा रखने के साथ साथ बेटा अपने पॉपुलेशन को आगे बढ़ाना, अपने पूरी की पूरी स्पीसीज को आगे बढ़ाना, इन शॉर्ट अगर हम ह्यूमन की बात करें, मानव जाति को आगे बढ़ाने के लिए बेटा reproduction असेंशियल है। तो reproduction क्या है? It is the process of what? It is the process of organisms producing like themselves. Essential का है, है भाई? असेंशियल इसीलिए है क्योंकि ये ऑर्गेनिज्म की कंटिन्यूएशन को बरकरार रखेंगे, आगे जाकर जनरेशन आफ्टर जनरेशन क्या होगा, जनरेशन आफ्टर जनरेशन कंटिन्यूएशन आती जाएगी। So reproduction is important as it ensures the continuation of similar kind of individual generation after generation. ये पॉइंट क्लियर है? क्लियर है ये पॉइंट सबके लिए? क्या है reproduction and why it is essential? अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया गया कि भाई reproduction क्या है हमको बता दो और क्यों जरूरी है ये भी बता दो, तो आप लिख लोगे आराम से। आगे बढ़ते हैं फिर, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ओके, अब बात करें बेटा टाइप्स। अब जब हमारे हाथों के पांचों उंगलियां बराबर नहीं है तो भाई reproduction कैसे सेम होंगे? जितने अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स होते हैं सब में बेटा कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ लोचा जरूर होता है, सब में कुछ ना कुछ अलग-अलग जरूर होता है, है ना। ठीक उसी तरीके से अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स में बेटा क्या होता है, अलग-अलग टाइप के reproduction होते हैं, ठीक है, अलग-अलग टाइप के reproduction होते हैं। जैसे कि पहला टाइप, चलो कमेंट सेक्शन में बता दो what are the two type of reproduction. Comment section में फटाफट से बता दो what are the two type of reproduction. क्या होता है reproduction? दो टाइप होते हैं, है ना। मेंटी, मेंटी करेंगे, जल-, जल्दी करेंगे, ठीक है। पहले हम ये Revision कर लेते हैं, Revision सीरीज खत्म हो जाए फिर देखेंगे, टाइम मिलेगा तो मेंटी पे भी आएंगे। Yes, very good. There are two type of reproduction. Number one is असेक्सुअल reproduction क्या हो जाता है बेटा? असेक्सुअल reproduction जिसमें क्या होता है, ओनली वन पेरेंट इन्वॉल्व होता है, ठीक है, ओनली वन पेरेंट। और अगर देखोगे ये मेनली क्या होता है, जो सिंपलर ऑर्गेनिजम्स है, ठीक है, जो सिंपल ऑर्गेनिज्म है जिसकी बॉडी में बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटीज नहीं होते, उस टाइप के ऑर्गेनिजम्स में बेटा होता है असेक्सुअल reproduction, ठीक है। हमारे बच्चे तो काफी एडवांस है ना, सबको सब कुछ पता है। Okay, coming to the second point, second point of reproduction का है भाई? सेकंड पॉइंट ऑफ reproduction है sexual reproduction, जिसमें क्या होगा, जिसमें बेटा टू पेरेंट्स इन्वॉल्व होंगे, that means one male another one is the female, ठीक है। <coughs> एक्सक्यूज मी, सो इसमें दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होंगे और ये क्या होगा बेटा, ये किसी में भी हो सकता है। ये अगर आप देखोगे सिंपल टू कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म, दोनों टाइप के ऑर्गेनिजम्स में आपको इस टाइप की reproduction देखने को मिलते हैं। हो गया। reproduction दो टाइप के होते हैं, असेक्सुअल जिसमें सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, सेक्सुअल जिसमें दो पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं। असेक्सुअल मेनली सिंपल बॉडी वाले ऑर्गेनिजम्स में होते हैं, जैसे कि अमीबा, जैसे कि हाइड्रा, ठीक है, जैसे कि बैक्टीरिया, जिसकी बॉडी बिल्कुल सिंपल है। और सेक्सुअल बेटा सिंपल में भी हो सकता है, ठीक है, और ये हमारे कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म में भी हो सकता है। अब कमिंग टू द डिफरेंस, अब एग्जाम में पूछा जाता है बार बार differentiate between asexual and sexual reproduction, ठीक है, बार बार पूछते हैं। इनफैक्ट बेटा क्लास टेंथ के एग्जाम में पूछते हैं, ट्वेल्थ के एग्जाम में पूछते हैं, एट के एग्जाम में भी पूछेंगे कि भाई डिफरेंस बता दो असेक्सुअल और सेक्सुअल की डिफरेंस क्या है। तो हमें लिखना आना चाहिए, ठीक है, हमें लिखना आना चाहिए क्या डिफरेंस है। देखो पहला डिफरेंस क्या है sexual reproduction में, पहला डिफरेंस क्या है, involve fusion of male and female gamete. अब ये गैमेट क्या है मैं एक्सप्लेन करूंगी आगे जाकर, अभी फिलहाल बस डिफरेंस को समझो, ठीक है, अभी फिलहाल डिफरेंस को समझो। ओके, एक बच्ची मुझे पूछ रही है मैम सिंपल और कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म क्या होता है? सिंपल ऑर्गेनिज्म मतलब यूनिसेल्युलर हो सकता है बेटा, ठीक है, जिसका बॉडी में बहुत ज्यादा टिश्यूज वगैरह कुछ ना हो। हाइड्रा हो सकता है, हाइड्रा में भी अगर आप देखोगे टिश्यू है बट उसमें ऑर्गन वगैरह कुछ नहीं है। तो ऐसे जो सिंपल ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको हम कहते हैं organism with the simple body design. Complex का मतलब ह्यूमन, लाखों करोड़ों सेल्स है, ठीक है, उन सेल्स में टिश्यूज है, अलग अलग टाइप के ऑर्गन्स है, तो हमारे बॉडी के अंदर बहुत सारी चीजें भरे पड़े हैं। वी आर कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म, ठीक है। ओके, तो कमिंग टू द पॉइंट, क्या होगा बेटा सेक्सुअल सेक्सुअल reproduction में? फ्यूजन होगा किसका? मेल और फीमेल गैमेट का। असेक्सुअल reproduction की बात करें बेटा तो यहाँ कोई मेल फीमेल गैमेट नहीं होता, एक ही पेरेंट इन्वॉल्व होता है। तो जब एक ही पेरेंट इन्वॉल्व है तो क्या होगा बेटा? कोई फ्यूजन व्यूजन नहीं होगा, ठीक है, कोई फ्यूजन व्यूजन नहीं होगा। <coughs> अब coming to the next point, it requires two different individual. Sexual reproduction में क्या होगा? हमेशा दो अलग अलग इंडिविजुअल की जरूरत पड़ेगी, बट असेक्सुअल reproduction में सिर्फ और सिर्फ बेटा one individual is necessary, one individual is required. Third point of difference, the individuals produced are not identical to the parents and show variation from each other. इसका मतलब क्या है? देखो, हम अपने मम्मी पापा जैसे सिमिलर है या हम अपने मम्मी पापा जैसे बिल्कुल डिक्टो सेम है? What will be the answer? बताओ, क्या हम अपने मम्मी पापा जैसे बिल्कुल सेम है या थोड़ी बहुत अलग है? दोनों की कॉम्बिनेशन है, हम सिमिलर है या एग्जैक्ट डिक्टो सेम है? फटाफट से कमेंट सेक्शन में बता दो बेटा। हाइड्रा, बाइनरी फिशन सब एक्सप्लेन करूंगी, सब में आऊंगी, लेकिन स्टेप वाइज, ठीक है, स्टेप वाइज जाएंगे हम। यस, सिमिलर है बेटा, हम डिक्टो सेम नहीं है। तो यहाँ पे क्या बताया गया है कि इंडिविजुअल जो है अपने पेरेंट्स जैसे सिमिलर है लेकिन डिक्टो सेम नहीं है, ठीक है। हम दोनों के कॉम्बिनेशन से बनेंगे लेकिन हम बिल्कुल सेम नहीं होंगे। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो इंडिविजुअल्स होते हैं उनके ऑफस्प्रिंग्स बिल्कुल उन्हीं की तरह देखने में सेम होते हैं, आइडेंटिकल होते हैं, और इसीलिए इनको हम क्लोन्स भी कहते हैं। बट sexual reproduction में ऐसा नहीं होता। sexual reproduction में क्या होगा? अरे इसकी आंखें तो मम्मी जैसी है, इसकी हाइट पापा जैसी है, स्किन कलर मम्मी जैसी है, मोटापा पापा जैसी है, जस्ट जोकिंग, ठीक है। तो कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो हमेशा कुछ ना कुछ वेरिएशन जरूर आएंगे। उसके बाद देखोगे most animal reproduce sexually, both sexual asexual mode of reproduction are found in plants. ये एक पॉइंट हम ऐड कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या है बेटा? Asexual mode of reproduction are common in organism having simple organizations like algae and fungi. वही मैंने बोला कि असेक्सुअल reproduction बेटा सिंपल में होता है, ठीक है, और sexual reproduction सिंपल कॉम्प्लेक्स दोनों में हो सकता है।
sexual reproduction की बात करें तो sexual reproduction is a slow process. Slow process का मतलब क्या है भाई? स्लो प्रोसेस का मतलब है कि ये धीरे धीरे होता है। सबसे पहले तो गैमेट्स बनेंगे। गैमेट्स क्या है? गैमेट्स अगेन कुछ स्पेशलाइज सेल है, आगे देखेंगे। अभी फिलहाल समझो कि गैमेट्स बनेंगे, फिर क्या होगा बेटा, इन गैमेट्स की फ्यूजन होगी, फिर फ्यूजन के बाद जाइगोट बनेगा, फिर उस जाइगोट से एक एम्ब्रायो बनेगा। तो एक बहुत लंबी कहानी है भाई, बहुत लंबी कहानी। कहानी को हम आगे जाकर देखेंगे, बट यहाँ समझो sexual reproduction एक स्लो प्रोसेस है, धीरे धीरे टाइम लगता है सब कुछ होने में। लेकिन asexual reproduction is fast. Fast का मतलब है कि सेल डिवाइड हुआ, दो सेल बन गए, है ना। ऑर्गेनिज्म में सेल डिवीजन हुआ, एक से दो सेल बन गए और दो सेल से दो अलग-अलग ऑर्गेनिज्म बन गए। तो ये क्या हुआ बेटा, it is a fast process. इसमें वही लंबी कहानी दोहराने की जरूरत नहीं पड़ी। नेक्स्ट क्या है, it has a evolutionary importance. अब देखो sexual reproduction में हमेशा कुछ ना कुछ बदलता रहता है, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ। तो इसीलिए क्या होता है, कभी कभार ऐसे बदलते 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 एक टाइम पे बेटा एक नया ऑर्गेनिज्म बन सकता है, ठीक है, एक टाइम पे एक नया ऑर्गेनिज्म बन सकता है। तो इसीलिए हम क्या कह सकते हैं कि sexual reproduction से एवोल्यूशन, एवोल्यूशन का मतलब है नए ऑर्गेनिज्म का बनना, उनकी चांसेस बढ़ जाती है। असेक्सुअल reproduction में बेटा ये चांस इतना ज्यादा नहीं होता, ऐसा नहीं है एब्सेंट होता है, होता है बट बहुत ही कम होता है। So this is a difference between sexual and asexual reproduction. अब आप अपने डाउट्स मुझे पूछ सकते हो ताकि मैं थोड़ी बहुत आपके डाउट्स क्लियर कर दूं। sexual reproduction बेटा हर प्लांट्स में होता है, ठीक है। प्लांट में एक्चुअली दोनों चीजें होती हैं, सेक्सुअल भी असेक्सुअल भी। ओके डन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है जी, ये फास्ट क्यों होता है? देखो बेटा ये फास्ट इसीलिए होता है क्योंकि इसमें गैमेट की फॉर्मेशन की या हार्मोन वगैरह की कोई ऐसा नीड नहीं होती, बस सेल डिवाइड होता है, नया सेल बन जाता है, वो नए नए सेल ही एक नया नया ऑर्गेनिज्म बन जाता है, ठीक है। ओके, फ्यूजन, फ्यूजन का मतलब है बेटा मिल जाना, ये सब कुछ हम देखेंगे, देखेंगे ये सब, ठीक है। फ्यूजन क्या है, जाइगोट क्या है, अभी ये बस क्या है बेटा एक डिफरेंस है। ओके, पॉइंट नंबर सिक्स बेटा, इवोल्यूशन का मतलब है फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्पीसीज, ठीक है। अब sexual reproduction भी क्या होता है, हर बार दो पेरेंट्स है, दो पेरेंट्स के कॉम्बिनेशन से हर बार नया नया कॉम्बिनेशन बनता है। तो कभी कभार ऐसे नए नए कॉम्बिनेशन बनते बनते एक नया ऑर्गेनिज्म भी बन सकता है, तो उसको हम क्या कहेंगे बेटा, उसको हम कहेंगे एवोल्यूशनरी इंपॉर्टेंस, ठीक है। दूसरा क्या है, ओके, सो ये कुछ हमारे डिफरेंसेस है, ठीक है, डिफरेंसेस है बिटवीन सेक्सुअल असेक्सुअल reproduction, और ये सारी चीजें बेटा आते रहते हैं एग्जाम में, बहुत कॉमन डिफरेंस है, इनको थोड़ा सा आपको याद रखना है। ओके, पॉलिनेशन बेटा, pollination is a part of sexual reproduction, it's not a part of asexual reproduction. So coming to the next point, asexual reproduction. अब देखिए, कहने को बहुत सारे असेक्सुअल reproduction होते हैं, लेकिन सब में अपना दिमाग नहीं लगाना, दिमाग की दही हमें नहीं करना, हमें बस दो mode of asexual reproduction study करना है जो हमारे एनसीईआरटी में दिया गया है, ठीक है, जो हमारे एनसीईआरटी में दिया गया है। जैसे कि आप देखोगे बेटा एनसीईआरटी में बडिंग के बारे में दिया गया है और एनसीईआरटी में बाइनरी फिशन के बारे में दिया गया है। अब बडिंग जो है, बडिंग बेटा एक एनिमल में होता है, ठीक है, किसमें होता है? Budding occurs in an animal, और उस एनिमल का नाम है हाइड्रा, ठीक है। किताब में ग्रीन कलर का है तो ग्रीन समझ के प्लांट मत समझ लेना, हाइड्रा इज अ एनिमल, ठीक है, हाइड्रा बेटा एक एनिमल है। सो, हमें स्टडी करना है बडिंग के बारे में जो कि एक एनिमल है, हाइड्रा में होता है। दूसरा हमें स्टडी करना है बाइनरी फिशन के बारे में जो कि बेटा अमीबा में होता है, and amoeba is an unicellular organism. क्या है अमीबा? अमीबा बेटा एक यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है। वैसे तो इनका भी एक नाम है, अमीबा को हम प्रोटोजोअन कहते हैं, बट प्रोटोजोअन अगर याद नहीं रहा कोई दिक्कत नहीं, भूल जाओ, बस याद रखना अमीबा जो है वो क्या है, अमीबा एक यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। सो हमें बस इन्हीं दोनों के बारे में पढ़ना है, लेकिन इसके अलावा बेटा और भी different type of asexual reproduction होता है, बट जरूरत नहीं है, जितना किताब में दिया गया है उतना ही हमारे लिए काफी है। तो सबसे पहले हम बेटा देखेंगे हाइड्रा, बाइनरी फिशन, सॉरी। तो देखो बाइनरी, बाइनरी और उसके बाद दूसरा वर्ड क्या है यहाँ पे, फिशन। अब कौन मुझे बोलेगा बाइनरी का मतलब क्या होता है? बाइनरी का मतलब क्या होता है, कौन बताएगा? What is binary? Binary कौन बताएगा? आ, जी बिल्कुल आर्यन, मैंने उमंग में बहुत सारी चीजें बताई हैं, मैंने सारी चीजें पढ़ाए हुए हैं, लेकिन यहाँ हम सिर्फ जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वही सारी चीजें देखेंगे, जो एनसीईआरटी में है वही सारी चीजें देखेंगे। ओके, तो क्या है binary means double. Okay, double कह रहे हैं। देखो बाइनरी का मतलब बेटा होता है टू, बाइनरी सिंपली मींस टू, ठीक है, टू। फिशन का मतलब है स्प्लिट। दैट मींस जब भी बेटा कोई एक सेल, कोई एक पेरेंट सेल डिवाइड होकर दो सेल में डिवाइड हो जाएँगे, दो डॉटर सेल्स बनेंगे, उसको हम कहेंगे बाइनरी फिशन। क्या है भाई बाइनरी फिशन? बाइनरी फिशन को अगर हमें आ गया व्हाट इज बाइनरी फिशन, हम क्या लिखेंगे here? It is a type of asexual reproduction. क्या है भाई? It's a type of asexual reproduction where parent body, क्या है बेटा, parent body get divided into, ठीक है, parent body get divided into कितने में हो जाएँगे, into two daughter cells. That means दो डॉटर सेल्स बन जाएँगे, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा बाइनरी फिशन। अब हम थोड़ा सा अमीबा वाला डायग्राम देखेंगे जो हमारे एनसीईआरटी में दिया गया है। तो सबसे पहले मान लीजिए ये है हमारे अमीबा भाई साहब या बहन, जो भी मानना है, चलो ठीक है, एक ही पेरेंट इन्वॉल्व है तो कुछ भी हो सकता है। ओके, फिर क्या होगा बेटा, सेल है, सिंगल सेल है ये, ये अमीबा है। अब उसके बाद धीरे धीरे क्या होगा, अमीबा में सबसे पहले आप देखोगे न्यूक्लियस जो है स्ट्रेच होने लगेगा, ठीक है, न्यूक्लियस स्ट्रेच होने लगेगा। और उसके बाद एक टाइम पे क्या होगा बेटा, न्यूक्लियस के साथ साथ यहाँ पे एक डिप्रेशन बनेगा, न्यूक्लियस भी ऐसे खिंचने लगेगा और सेल में भी बेटा एक डिप्रेशन बनेगा, ठीक है, सेल में भी ऐसा एक डिप्रेशन बनेगा। इसको हम क्या कहेंगे बेटा, इसको हम कहेंगे सेल फ्यूरो। ये डिप्रेशन बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, ठीक है, ये बढ़ता जाएगा डिप्रेशन, और एक टाइम पे न्यूक्लियस भी डिवाइड हो जाएँगे। कुछ टाइम बाद बेटा ये डिप्रेशन बढ़ते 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 दो अलग-अलग सेल में डिवाइड हो जाएँगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, इसको हम कहेंगे बाइनरी फिशन इन अमीबा। क्या कहेंगे इसको हम बेटा, इसको हम कहेंगे बाइनरी फिशन इन अमीबा। तो कोई पूछे बाइनरी फिशन क्या है, क्या बोलोगे? बाइनरी फिशन जो है is a type of asexual reproduction जिसमें पेरेंट बॉडी डिवाइड हो जाता है किसमें, पेरेंट बॉडी डिवाइड हो जाता है into two daughter cells. Diagram याद रखना, ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्लियर है यहां तक? क्लियर है यहां तक? क्लियर है तो फटाफट से थम्स अप कर दो। कुछ बच्चे मुझे यहां पूछ रहे हैं, स्प्लिट का मतलब बेटा डिवाइड हो जाना, स्प्लिट मींस टूट जाना, ठीक है। जिसको स्प्लिट नहीं समझ आ रहा है, स्प्लिट का मतलब बेटा होता है डिवाइड होना, स्प्लिट टूट जाना। ओके, क्लियर है सबको?
आगे प्रोसीड करें। डॉटर सेल क्या होता है? कुछ बच्चे, डॉटर सेल का मतलब है डिवाइड होने के बाद जो नए सेल्स बनते हैं उनको हम डॉटर सेल्स कहते हैं, ठीक है। डिवाइड होने के बाद जो नए सेल्स बनेंगे उनको हम कहेंगे डॉटर सेल्स। ओके, चलो अब एक बच्चा मुझे पूछ रहा है कि फ्यूरो क्या है बेटा? फ्यूरो का मतलब डिप्रेशन, ठीक है, गड्ढा हो जाना। फ्यूरो का मतलब गड्ढा हो जाना हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है? ओके, एक कुछ बच्चे लिख रहे हैं उमंग का, कुछ बेटा उनको नहीं दिख रहा है, बहुत ज्यादा फास्ट जा रहा है। एनीवेज, सो मल्टीपल फिशन क्या है बेटा? देखो बाइनरी फिशन में एक सेल से दो सेल बनते हैं, दैट इज बाइनरी फिशन। किसी किसी ऑर्गेनिज्म में एक सेल से सौ सेल, डेढ़ सौ सेल, अलग अलग टाइप के क्वांटिटी में सेल बनेंगे, उनको कहेंगे multiple fission. But multiple fission not required, ठीक है, मल्टीपल फिशन की जरूरत नहीं है यहाँ। यहाँ सिर्फ और सिर्फ बाइनरी फिशन और हमें बडिंग ही देखना है। अब बात करें बडिंग की, ठीक है, बडिंग की यू तो बेटा बडिंग इन हाइड्रा अच्छे से दिया गया है एनसीईआरटी में डायग्राम के साथ। इसके अलावा बडिंग कुछ हमारे यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिजम्स में भी होता है ईस्ट, ठीक है, कुछ हमारे यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म में भी होता है ईस्ट, बट ईस्ट यहाँ हम नहीं देखेंगे, हम यहाँ देखेंगे हाइड्रा, क्योंकि किताब में अगेन डायग्राम अगर आप देखोगे हाइड्रा का दिया गया है, ठीक है, अगेन हाइड्रा का दिया गया है। तो हाइड्रा की बात करते हैं यहाँ पे। हाइड्रा में अगर आप देखोगे कुछ इस तरीके का होता है, एनिमल है ये, ठीक है, मेनली एनिमल है, पानी में पाए जाते हैं ये। और यहाँ पे अगर आप देखोगे बेटा हाइड्रा में कुछ स्पेशल सेल्स होते हैं, ठीक है, हाइड्रा में कुछ स्पेशल सेल्स होते हैं और इन सेल्स को हम कहते हैं रीजेनरेटिव सेल्स। इन सेल्स को हम क्या कहते हैं बेटा? इन सेल्स को हम कहते हैं रीजेनरेटिव सेल्स। अब ये जो सेल है, ये जो स्पेशल सेल है, रीजेनरेटिव सेल है, हल्के से एक छोटा सा बेटा बड बनाएगा, ठीक है, हल्के से छोटा सा एक्सटेंशन बनेगा। इस एक्सटेंशन को हम कहेंगे बड। अब ये जो बड है ये धीरे धीरे ग्रो करता जाएगा, ये स्पेशल सेल जो है इसकी ग्रोथ करवाएगा, धीरे धीरे ये ऐसे ग्रो करता जाएगा पेरेंट बॉडी से अटैच होकर, ठीक है, पेरेंट बॉडी से अटैच होकर ये धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। एक टाइम पे आप देखोगे कि ये कंप्लीटली डेवलप हो चुका होता है, ठीक है, और उसके बाद एक टाइम पे जब वो कंप्लीटली डेवलप हो जाएगा, अपने से खुद अपना खाना पीना जुगाड़ सब कुछ कर पाएगा, तो क्या होगा? तो ये बोलेगा कि भाई टाटा बाय बाय, मेरे को तेरे साथ नहीं रहना है, तो वो अपने पेरेंट बॉडी से डिटैच हो जाएगा और डिटैच होकर वो फ्री हो जाएगा, ठीक है। दैट मीन्स आप देखो इसको हम कहते हैं बडिंग इन हाइड्रा। शुरुआत में एक ही पेरेंट था, इसमें स्पेशल सेल्स थे कॉल्ड रीजेनरेटिव सेल। हुआ क्या, रीजेनरेटिव सेल ने एक छोटा सा बड बनाया, ठीक है, बड में ग्रो होता गया, बड ग्रो होता गया, ग्रो होता गया, धीरे धीरे बड जो है एक कंप्लीट इंडिविजुअल में डेवलप हो गया। कुछ टाइम बाद जब वो कंप्लीटली डेवलप हो गया तो उसने अपने पेरेंट बॉडी को बोला टाटा बाय बाय और खुद चल गया अपने रास्ते, ठीक है, खुद चल गया अपने रास्ते। ओके, एक बच्चा पूछ रहा है कि इनको हम डॉटर सेल ही क्यों कहते हैं, सन, सन सेल क्यों नहीं कहते? बिकॉज बेटा अगर आप देखोगे नेचर में डॉटर सेल आगे जाकर फिर नए सेल्स बनाएंगे, सन सेल नहीं बनाएंगे। एक ह्यूमन साइकोलॉजी है, है ना। Female is responsible for giving birth of a child, not the male, तो इसीलिए इसको डॉटर सेल्स बोला जाता है, अदरवाइज कोई कुछ नहीं है, it's is just a human psychology, ठीक है। अदरवाइज आप उसको सन कहना चाहो कहो, एग्जाम में लिखो मत, नहीं तो क्या होगा, नहीं तो मैडम जी एक बहुत बड़ा आलू दे देंगे हमको, तो एग्जाम में लिखना नहीं है। बाकी मैंने बता दिया कि डॉटर सेल्स इसको हम क्यों कहते हैं। ओके, तो अब हम लिखेंगे कैसे हाइड्रा को। हाइड्रा सबसे पहले हम बडिंग क्या लिखेंगे, अ स्मॉल बड, ठीक है, लिखना तो अल्टीमेटली एग्जाम में है ही। A small bud arises from parent body, ठीक है, parent body which grows in size, ठीक है, which grows in size, then क्या होगा, become matured and detaches from the parent body as an individual organism, ठीक है, बस इतना लिखेंगे हम, काफी है, as an individual organism। और इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे बेटा बडिंग इन हाइड्रा। क्या कहेंगे इसको, इसको हम कहेंगे बडिंग इन हाइड्रा। बेटा क्लास के बाद नोट्स आपको मोस्ट प्रोबेबली नीचे ही मिल जाएगा, ठीक है। सो क्लियर है बडिंग, बाइनरी फिशन और बडिंग दोनों चीजें क्लियर है आपको, दोनों चीजें क्लियर है। सोनू आप कह रहे हो कि आपको नहीं समझ में आ रहा है इवोल्यूशनरी इंपॉर्टेंस। बेटा इवोल्यूशन का मतलब नए नए ऑर्गेनिज्म का बनना। आपने देखा होगा कि अक्सर हमारे जो बुजुर्ग लोग होते हैं कहते हैं कि हम इंसान बंदर जैसे किसी ऑर्गेनिज्म से बने हैं, कि हमारे जो एवोल्यूशन है, हमारी जो फॉर्मेशन है किसी बंदर जैसे ऑर्गेनिज्म से हुआ है। ये सुना है कहते हुए? तो ये क्यों कहा जाता है बेटा? ये इसीलिए कहा जाता है कि क्योंकि सच है। ह्यूमंस, मंकी, गोरिल्ला, सारे चीजें बेटा ये सारे आपस में कनेक्टेड है, ठीक है। हम सारे कहीं ना कहीं किसी बंदर जैसे एंसेस्टर्स से बने हुए हैं। तो इसको बेटा हम कहते हैं एवोल्यूशन। क्या कहते हैं इसको? इसको हम कहते हैं evolution. That means formation of new species. Clear हो गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। दो चीजें हमने क्लियर कर लिया, number one is binary fission, second one is the budding. अब आगे बढ़ेंगे थोड़ा सा बेटा, देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे एक छोटा सा क्वेश्चन है, आपको फटाफट से आंसर करना है। Reproduction by budding takes place in hydra, amoeba, paramecium and bacteria. फटाफट से कमेंट सेक्शन में आंसर कर दो कि बेटा ये जो reproduction है बडिंग किस में होता है, किस में होता है? हाइड्रा में होता है, अमीबा में होता है, पैरामीशियम में होता है कि भाई बैक्टीरिया में होता है? किस में होता है? ऑप्शन फटाफट से लिखो भाई। यस वेरी गुड बेटा, ये किस में होगा? ये हो जाएगा हाइड्रा में, है ना। अमीबा में क्या हो जाएगा? अमीबा में हो जाएगा बाइनरी फिशन। इनफैक्ट अगर मैं आपको बताऊं बेटा, इन तीनों में अमीबा, पैरामीशियम, बैक्टीरिया सब में बाइनरी फिशन ही होता है। तो हमारा आंसर क्या हो गया भाई? हमारा आंसर हो गया ऑप्शन ए। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। क्वेश्चन ध्यान से डायग्राम को देखो और समझो। What does the figure represent? ये बेटा किसका फिगर है और हमको क्या समझाने की कोशिश की जा रही है? ध्यान से देखिए डायग्राम को। What does the figure represent? इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। ये फिगर क्या है और हमको क्या समझाने की कोशिश की जा रही है? कौन बताएगा सबसे पहले? कौन बताएगा क्या है ये? It is yes very good, yes very good. ये बेटा फिगर है अमीबा का, ठीक है। और यहाँ पे अमीबा में क्या दिखाने की कोशिश की जा रही है? सेल डिवीजन, या हम क्या सक-, कह सकते हैं मोर अप्रोप्रिएटली बाइनरी फिशन, है ना। तो ये डायग्राम हमें बाइनरी फिशन दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, सो बच्चों को समझ में आ गया असेक्सुअल reproduction क्या है, जिसमें में एक ही पेरेंट बॉडी से पूरा का पूरा इंडिविजुअल बन जाता है। अब हम आएंगे नेक्स्ट टाइप ऑफ reproduction में, दैट इज sexual reproduction. अब बेटा sexual reproduction में मैंने क्या बताया था? sexual reproduction में मैंने बताया था दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं। अब एनसीईआरटी में एक किताब, हमारा एक टेबल है, ठीक है, एनसीईआरटी में एक टेबल है, आप लोगों ने इस टेबल को देखा होगा। तो फटाफट से मुझे बता दो बेटा, कैट के यंग वंस को क्या बोलते हैं हम? जो कैट होते हैं, कैट के यंग वंस को क्या बोलते हैं हम? कौन बताएगा फटाफट? कैट के जो यंग वंस होते हैं क्या बोलते हैं इनको हम? कौन बताएगा? Kitten, yes very good. So cats के जो यंग वन होते हैं उनको हम कहते हैं किटन। डॉग के क्या कहेंगे? डॉग्स के क्या कहते हैं? पपी। बटरफ्लाई के क्या कहते हैं? बटरफ्लाई के, बटरफ्लाई के जो यंग वंस होते हैं उनको क्या कहेंगे?
बटरफ्लाई का कौन कहेंगे? यस, वेरी गुड। देखो बेटा बटरफ्लाई के मोस्ट अप्रोप्रिएटली हम इसको कहते हैं कैटरपिलर्स। ओके, हैन का हो गया चिक। काउ का क्या कहते हैं? काउ का हम कहते हैं कफ। एंड फ्रॉग का, फ्रॉग का जो हमारा यंग वन होता है उसको क्या कहेंगे? टैडपोल। यस, वेरी गुड। ठीक है, तो फ्रॉग का हो गया टैडपोल। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स है, अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स के जो यंग वंस होते हैं उनको हम अलग-अलग नाम से जानते हैं। तो ये सारे के सारे ऑर्गेनिजम्स जो बेटा यहाँ दिया गया है, हमारे एनसीईआरटी में जो ये टेबल दिया गया है वो एक्चुअली क्या है, वो एक्चुअली में बेटा sexual reproduction प्लस उनके अलग-अलग यंग वंस के नाम है। अब देखो sexual reproduction को समझने के लिए तीन हमें इवेंट्स को समझना है। क्या समझना है? तीन इवेंट को। देखो एक मूवी में क्या होता है, मूवी में सबसे पहले हीरो की एंट्री होती है ना, या हीरोइन की एंट्री होती है, बहुत जोर से हवा चलती है, हीरोइन के बाल उड़ते हैं, एक मस्त पीछे एक बैकग्राउंड म्यूजिक चलता है, है ना। ठीक उसी तरीके से बेटा sexual reproduction के कुछ इवेंट्स होते हैं। जैसे एक मूवी में सबसे पहले क्या होता है, एंट्री होती है, हीरो हीरोइन की एंट्री होती है। फिर, फिर क्या होता है बीच में, बीच में बेटा वही कुछ ना कुछ, अ, स्टोरी बिल्डिंग होगी, है ना, कोई हीरो का कोई मर जाएगा, कुछ हो जाएगा, रिवेंज समथिंग, कुछ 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 स्टोरी बिल्डिंग होगी। और मूवी के एंड में क्या होगा, क्लाइमैक्स, है ना। तो एक मूवी में क्या होता है, धीरे धीरे बिल्डअप होता है। तो sexual reproduction को भी हमें एक मूवी की तरह इमेजिन करना है जिसमें बेटा तीन स्टेप्स होंगे, ठीक है। sexual reproduction में भी मूवी की तरह हमें इमेजिन करना है जिसमें तीन स्टेप होंगे। सबसे पहला स्टेप क्या हो जाएगा, प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट, ठीक है। पहला क्या हो जाएगा, प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट। जैसे कि एक फिल्म में हीरो की एंट्री होती है, ठीक उसी तरीके से sexual reproduction में सबसे पहले क्या होंगे बेटा, पहला इवेंट आएगा प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट, और उस इवेंट में होगा क्या, गैमेट की फॉर्मेशन, ठीक है। उस इवेंट में क्या होगा, गैमेट की formation, that means hero heroine की एंट्री। उसके बाद सेकंड जो बेटा इवेंट आएगा that is fertilization, that means story buildup, ठीक है। कहानी बनेगी अब, कहानी बनेगी अब, स्टोरी बिल्डअप होगा बेटा, दैट इज दी फ्यूजन या दैट इज दी फर्टिलाइजेशन। ये होगा second event of sexual reproduction. उसके बाद बेटा क्या होगा, थर्ड आएगा क्लाइमैक्स। मूवी में क्लाइमैक्स आता है ना, हीरो एक मुक्का मारता है, फिर विलेन गिर जाता है, मर जाता है, कुछ भी हो जाता है, तो क्लाइमैक्स होता है। तो यहाँ पे क्लाइमैक्स क्या है, पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट, मतलब फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होगा, और उसमें होगा क्या बेटा, जाइगोट से एक एम्ब्रायो और फिर एक एम्ब्रायो से एक यंग वन की डेवलपमेंट होगी, ठीक है। जाइगोट से एम्ब्रायो और एक एम्ब्रायो से एक यंग वन की डेवलपमेंट होगी। तो तीनों इवेंट सबको क्लियर है।
इमेजिन करो एक मूवी देख रहे हो आप, ठीक है, समझ में आ जाएगा। इमेजिन करो एक मूवी देख रहे हो, मूवी में हो क्या रहा है, हीरो हीरोइन की एंट्री हो रही है, गैमेट फॉर्मेशन हो रहा है, pre fertilization event, story buildup हो रहा है बेटा, फर्टिलाइजेशन फ्यूजन हो गया, और उसके बाद क्या होगा बेटा, climax, it is a post fertilization event, जिसको क्या कहेंगे हम, जाइगोट टू एम्ब्रायो। क्या कहेंगे, जाइगोट टू एम्ब्रायो। आगे बढ़े, प्रैक्टिस शीट बेटा आ, देखते हैं, ठीक है। एक्सक्यूज मी, तीनों इवेंट क्लियर है, आगे बढ़े, सब एक्सप्लेन करूंगी बेटा, गैमेट फ्यूजन सब कुछ एक्सप्लेन करूंगी, डरो मत, बस फिलहाल स्टेप्स को समझो क्या क्या हो रहा है, ठीक है, स्टेप्स को समझो क्या क्या हो रहा है। अब समझते हैं नेक्स्ट पॉइंट को, that is pre fertilization event, ठीक है। पहला पॉइंट प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट, मतलब गैमेट फॉर्मेशन कैसे होगा, ठीक है, गैमेट फॉर्मेशन कैसे होगा। तो सबसे पहले देखो बेटा, गैमेट फॉर्मेशन के लिए हमको क्या चाहिए, दो स्ट्रक्चर चाहिए। One is the male reproductive system, another one is the female reproductive system. तो गैमेट के फॉर्मेशन के लिए हमको क्या चाहिए भाई, गैमेट के फॉर्मेशन के लिए हमको चाहिए दो स्ट्रक्चर, मेल में मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, फीमेल में फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ठीक है। अब देखो एनसीईआरटी का डायग्राम ही मैंने यहाँ ऐड किया है बेटा, मैंने कोई एक्स्ट्रा डायग्राम नहीं ऐड किया है और ना ही कोई एक्स्ट्रा पॉइंट ऐड किया है। तो एनसीईआरटी क्या कहती है, एनसीईआरटी बेटा कहती है द मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, क्या है, male reproductive organs include pair of testes, ठीक है, pair of testes, two sperm ducts and penis, ये एनसीईआरटी में लिखा गया है, ठीक है। सो एनसीईआरटी क्या कहती है कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में क्या क्या है बेटा, टेस्टिस है, उसके बाद दो स्पर्म डक्ट्स है और उसके बाद पीनस है। डायग्राम में अगर आप देखोगे ये नंबर वन, नंबर टू, इनको बेटा हम कहते हैं स्पर्म डक्ट। एक्चुअली इनका दूसरा नाम भी है बेटा, they are commonly known as vas deferens. शायद आपको इसको नहीं दिख रहा होगा ग्रीन से, तो they are also known as vas deferens. But vas deferens word याद रखने की जरूरत नहीं है, बिकॉज एनसीईआरटी में सिर्फ और सिर्फ स्पर्म डक्ट दिया गया है, तो इतना ही याद रखो, ठीक है बेटा। तो स्पर्म डक्ट हो जाएगा, फिर पीनस है और उसके बाद क्या है बेटा, दो टेस्टिकल्स है या टेस्टिस है। ये है parts of male reproductive system. अब यहां पे अगर आप देखोगे टेस्टिस का फंक्शन दिया गया है कि टेस्टिस में क्या होता है।
तो बेटा टेस्टिस में एक्चुअली क्या होता है, मेल गैमेट्स की फॉर्मेशन होती है जिसको हम कहते हैं स्पर्म्स या स्पर्म सेल्स। सो कभी कभार क्वेश्चन में आ जाता है कि व्हाट इज, ठीक है, what is the function of sperm cells या what is the function of testis. तो टेस्टिस का फंक्शन क्या होगा बेटा, it will help in the formation of sperm cells या स्पर्म्स। उसके बाद अगर आप देखोगे एक पॉइंट दिया गया है कि millions of sperm cells are produced by the testis. Testis से बेटा बहुत सारे मिलियंस ऑफ अलग अलग टाइप के हमारे क्या बनते हैं, हमारे स्पर्म सेल्स बनते हैं। अब coming to the next part, यहाँ पे अगर हम पार्ट देखें, हर किसी का फंक्शंस देखें तो तीन ही पार्ट है। नंबर वन पार्ट अगर हम देखें यहाँ पे बेटा क्या है, स्पर्म डक, ठीक है। स्पर्म डक का फंक्शन क्या होगा, it will help in transfer of sperm cells, ठीक है, transfer of sperm cells from testis to outside the body, ठीक है। ये हो गया बेटा स्पर्म डक का फंक्शन। क्या होगा, ये स्पर्म के मूवमेंट में हेल्प करेंगे। क्या करेंगे, स्पर्म के मूवमेंट में हेल्प करेंगे। डक का मतलब बेटा, डक मतलब होता है ट्यूब, ठीक है। डक अगर नहीं समझ में आ रहा है समझ लो, डक का मतलब ट्यूब है, पाइप है, जो भी कहना चाहो आप, ठीक है। डक मीन्स ट्यूब और duct means pipe, whichever you can, ठीक है, जो भी आपको जैसे भी याद रहे आप उसको यूज कर सकते हो। नेक्स्ट अगर आप देखोगे, नेक्स्ट क्या बताया था, टेस्टिस। सो टेस्टिस क्या है बेटा, टेस्टिस जो है it is a again primary part, it is the primary part. Primary part का मतलब main part where sperms are produced, where sperms are produced. In fact बेटा अगर आप देखोगे मेल हार्मोन्स होते हैं, एडोलसेंस वाले चैप्टर में हमने मेल हार्मोन्स के बारे में हम देखेंगे। अच्छा कोई मुझे बता सकते हो मेल हार्मोन्स कौन से हैं, name of the male hormone कोई बता सकते हो? नेम, नेम किसी भी मेल हार्मोन का एक ही होता है, किसी को याद है कौन सा था? किसी को याद है मेल हार्मोन? टेस्टोस्टेरोन, यस अक्षत सक्सेना, बिल्कुल सही आंसर। तो टेस्टिस में बेटा एक तो स्पर्म सेल्स बनते हैं और टेस्टिस में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन भी बनता है, ठीक है, याद रखो। तो इसीलिए टेस्टिस का इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है। सबसे पहले यहाँ स्पर्म सेल्स बन रहे हैं, उसके बाद बेटा यहाँ टेस्टोस्टेरोन भी बन रहे हैं। उसके बाद देखिए नेक्स्ट पार्ट एनसीईआरटी में क्या दिया गया है, पीनस के बारे में, ठीक है, पीनस के बारे में दिया गया है। और पीनस क्या है बेटा, penis is a copulatory organ. Copulatory organ का मतलब है कि ये क्या करेंगे, स्पर्म सेल को ट्रांसफर करेंगे। क्या करेंगे, स्पर्म सेल को ट्रांसफर करेंगे टू फीमेल बॉडी।
ठीक है, it will transfer the sperm cells to the female body. तो इसीलिए इसको क्या कहते हैं बेटा, इसको हम कहते हैं कॉप्युलेटरी ऑर्गन। दैट मीन्स जितने भी अलग-अलग पार्ट्स हैं मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, हर एक पार्ट का अपना ही फंक्शन है, ठीक है, हर एक पार्ट का अपना ही फंक्शन है। So this are the three parts that is given in NCERT, और इन तीनों पार्ट्स के बेटा ये तीन हमारे अलग-अलग फंक्शंस होते हैं। गैमेट्स में भी आऊंगी मैं, गैमेट्स भी एक्सप्लेन करूंगी। पहले हम रिप्रोडक्टिव सिस्टम देखेंगे, फिर हम गैमेट्स पे आएंगे। ओके, क्लियर है? Male reproductive system clear to everyone? Male reproductive system clear to everyone? आगे बढ़े आप फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, आगे बढ़े फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में। ओके, तो देखो बेटा फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में भी एनसीईआरटी हमको क्या कहती है? The female reproductive organs are pair of ovaries. That means दो ओवरीज है, फिर ओविडक्ट जिसको हम फेलोपियन ट्यूब भी कहते हैं, और यूटरस है, ठीक है। There are again three main parts in female reproductive system. क्या क्या है भाई फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में? आप देख पा रहे हो ओवरी है दो, है ना, नंबर वन नंबर टू, फिर डक है बेटा, इसको ओविडक्ट कहते हैं, इसका दूसरा नाम फेलोपियन ट्यूब भी है, it is also known as fallopian tube, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो यूटरस। तो तीन अलग-अलग चीजें हैं जो हमारे एनसीईआरटी में दिया गया है। अब इनके फंक्शंस की बात करें तो देखिए ओवरी का ऑलरेडी दिया हुआ है कि ये बेटा फीमेल गैमेट या ओवम की प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है, फीमेल गैमेट या ओवम की प्रोडक्शन करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ बात करते हैं ओवरी की। अभी अभी मैंने बोला ओवरी की फंक्शन क्या है भाई? What is the function of ovary? What is the function of ovary? क्या फंक्शन है ओवरी की? फटाफट से बोल दो कमेंट सेक्शन में, बोल दो जल्दी जल्दी। फंक्शन ऑफ ओवरी क्या होगा? कुछ बच्चे पहले ही ह्यूमन फीमेल हार्मोन लिखकर बैठे हुए हैं। What is the function of ovary? Yes, very good. तो ओवरी के बेटा दो फंक्शन है। Number one is the egg या ओवम प्रोडक्शन। क्या हो जाएगा? एग या ओवम प्रोडक्शन, ये हो जाएगा number one function. Number two function क्या होगा? प्रोजेस्टेरॉन एंड एस्ट्रोजन। क्या है? प्रोजेस्टेरॉन एंड एस्ट्रोजन, दोनों के दोनों बेटा फीमेल हार्मोन है, इनकी भी प्रोडक्शन ओवरी से ही होता है। सो ओवरी के अगेन दो फंक्शन है, एग प्रोडक्शन, ओवम प्रोडक्शन, और उसके अलावा क्या है बेटा? प्रोजेस्टेरॉन एंड एस्ट्रोजन की प्रोडक्शन। अब बात करें फेलोपियन ट्यूब, क्या फेलोपियन ट्यूब या ओविडक्ट की, तो ये जो फेलोपियन ट्यूब है, ओविडक्ट है, ये क्या करेंगे? Help in transfer of egg cell. क्या करेंगे? Transfer of egg cell from ovary to uterus. याद रखिए, from ovary to uterus egg cell की ट्रांसमिशन में हेल्प करेंगे फैलोपियन ट्यूब। फैलोपियन ट्यूब का बेटा और एक फंक्शन है, कौन बता सकता है? मुझे पता है आपके एनसीईआरटी में नहीं है, बट फैलोपियन ट्यूब का और एक फंक्शन है, कोई बता सकता है? What is the function of fallopian tube? एक तो मैंने बता दिया कि यहाँ ट्रांसफर करते हैं एग सेल को, एग सेल को ट्रांसफर करते हैं from the ovary to the what? From the ovary to the uterus. अच्छा, मुझे यहाँ नीफ के बच्चे दिख रहे हैं, मुझे यहाँ उड़ान के बच्चे दिख रहे हैं। उड़ान के बच्चे आंसर नहीं देंगे, मुझे पता है आप टेंथ में पढ़ चुके हो। I want this answer from the class 8 students. Okay Sejal Rani Patra, मुझे नहीं पता बेटा आप कौन से क्लास से हो, लेकिन हाँ यस आपने सही आंसर दिया, फर्टिलाइजेशन। ठीक है बेटा, ये जो नेक्स्ट स्टेप हम पढ़ने वाले हैं ना, फर्टिलाइजेशन, ये भी बेटा हमारे फैलोपियन ट्यूब में ही होता है। तो फैलोपियन ट्यूब के दो फंक्शन है। Number 1 is the transfer of egg cell from the ovary to the uterus. दूसरा क्या है? दूसरा है बेटा फर्टिलाइजेशन। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही जवाब, फर्टिलाइजेशन। अब बात करें थर्ड, थर्ड पॉइंट की, दैट इज यूटेरस। ठीक है, यूटेरस का क्या फंक्शन है बेटा? बात करें यूटेरस की तो यूटेरस क्या होगा? यूटेरस को वॉर्म भी कहते हैं and uterus actually is responsible for the development of baby या डेवलपमेंट ऑफ फिटस। ठीक है, जो भी फिटस की डेवलपमेंट होगी उसको बेटा हम क्या कहेंगे? उसको हम कहेंगे uterus. The structure responsible for the foetus development क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा यूटेरस। क्लियर है यहां तक? सबको क्लियर है यहां तक? क्लियर है? फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के तीन पार्ट्स है। ठीक है, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के तीन पार्ट्स है। एक हो गया ओवरी, दूसरा फेलोपियन ट्यूब, तीसरा हो गया uterus. Is it clear to everyone? Is it clear to everyone? Okay, एक बच्ची पूछ रही है मुझे फिटस क्या होता है। देखो बेटा, तीन चीजें होती है। जब एक सिंगल सेल होता है ना, उसको हम कहते हैं, अ, जाइगोट। सिंगल सेल डिवाइड होकर एक छोटा सा बेटा स्ट्रक्चर बनता है। अभी मैं दिखाऊंगी आपके लिए, मैं एक वीडियो भी लेके आई हूँ, उसमें मैं दिखाऊंगी। तो छोटा सा एक एम्ब्रायो बनता है, ठीक है, एक सिंपल स्ट्रक्चर बनता है, एम्ब्रायो बनता है। उस एम्ब्रायो में धीरे धीरे बेटा आंखों की डेवलपमेंट होने लगती है, हाथों की डेवलपमेंट होने लगती है, फिर उसको हम फिटस कहते हैं। तो तीन अलग अलग स्टेजेस है। एक सेल है तो जाइगोट, उस सेल से बेटा एक छोटा सा सिंपल स्ट्रक्चर बना तो एम्ब्रायो, एम्ब्रायो में स्ट्रक्चर बनते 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 इंसान जैसा छोटा स्ट्रक्चर बन गया तो उसको हम कहेंगे फीटस। ठीक है, उसको हम कहेंगे फीटस।
ओके, सो कीर्ति बेटा आपको क्या दिक्कत है आप वो बताओ मुझे, क्या नहीं क्लियर है। ओके, तो अब देखो बेटा हमने रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर देख लिया कि हाँ मेल में अलग होता है, फीमेल में अलग होता है। मेल में स्पर्म सेल्स बनते हैं, टेस्टोस्टेरोन बनते हैं, फीमेल में एग सेल्स बनते हैं, एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन बनते हैं। अब हम देखेंगे प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट का सबसे important point, that is gamete formation. अब तब से मैं गैमेट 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 करती जा रही हूँ, गैमेट बाय होता क्या है, व्हाट इज गैमेट, कौन बताएगा व्हाट इज गैमेट? अगर एग्जाम में आ गया तो क्या लिखोगे, व्हाट इज गैमेट? प्रोजेस्टेरोन बेटा एक हार्मोन है, ठीक है, फीमेल हार्मोन है। गैमेट क्या है, कौन बताएगा? गैमेट इज अ, गैमेट क्या है भाई? जाइगोट इज यूनिसेल्यूलर, ठीक है, जाइगोट बेटा यूनिसेल्यूलर होता है। गैमेट, ओके, देखो गैमेट क्या है, गैमेट आर सम स्पेशलाइज्ड, क्या हो जाएंगे, गैमेट आर सम स्पेशलाइज्ड और special cells that took part in a sexual, took part in sexual reproduction, ठीक है। गैमेट क्या है बेटा? गैमेट कुछ हमारे स्पेशल सेल्स है, यस वेरी गुड, उसको हम रिप्रोडक्टिव सेल भी कह सकते हैं। तो गैमेट कुछ हमारे स्पेशल सेल्स है जो क्या करेंगे बेटा, जो sexual reproduction का हिस्सा बनेंगे। और इसके अलावा गैमेट की और एक खासियत है। गैमेट की खासियत क्या है? गैमेट की खासियत बेटा ये है कि गैमेट्स जो है bears half number of chromosomes. अब इसके बारे में बहुत ज्यादा इन डिटेल आप हायर क्लासेस में पढ़ोगे, फिलहाल के लिए बस इतना समझो कि हर ऑर्गेनिज्म में डीएनए होता है, ये तो पता है सबको, हर ऑर्गेनिज्म में डीएनए होता है, सेल के अंदर डीएनए होता है, सबको पता है, सबको पता है, सबको पता है हर ऑर्गेनिज्म के अंदर डीएनए होता है। यस और नो, थम्स अप और थम्स डाउन, किसको नहीं पता? वो भी पढ़ेंगे हम सेल वाले चैप्टर में कि हाँ ऑर्गेनिज्म में क्या होता है, ऑर्गेनिज्म में डीएनए होता है। किसको पता है? Yes, very good very good, हमारे बच्चों को सब कुछ पता है, है ना। सो, बेटा हर ऑर्गेनिज्म में डीएनए होता है, हर ऑर्गेनिज्म में, यस राइट, यस होता है। तो उस डीएनए की जो अरेंजमेंट है हमारे सेल में, जिस तरीके से वो बेटा अरेंज रहते हैं उसको हम कहते हैं क्रोमोसोम। तो अगर आप देखोगे गैमेट्स कुछ ऐसे स्पेशल सेल है जिसमें हमेशा आधा डीएनए होता है, आधा क्रोमोसोम होता है। गैमेट्स क्या है भाई? गैमेट्स कुछ हमारे ऐसे स्पेशल सेल्स है जिसमें क्या होगा, हमेशा क्रोमोसोम नंबर आधा हो जाएगा। तभी क्या होता है, तभी आधा और आधा मिलकर फिर दोबारा एक पूरा ऑर्गेनिज्म की डेवलपमेंट होती है, ठीक है, पूरा ऑर्गेनिज्म की डेवलपमेंट होती है। बट अगेन क्यों होता है, किस लिए होता है, इतना दिमाग मत लगाओ, बेकार दिमाग की दही हो जाएगी, कोई जरूरत नहीं है। बस इतना समझो कि अगर एक इंसान में दस क्रोमोसोम है, दस डीएनए है, तो उसके स्पर्म सेल्स या उसके ओवाम में पांच क्रोमोसोम या पांच डीएनए ही होंगे, ठीक है, पांच क्रोमोसोम्स ही होंगे। सो गैमेट्स के बारे में आपको क्या याद रखना है? गैमेट्स के बारे में आपको याद रखना है कि गैमेट्स हमारे कुछ स्पेशल सेल्स होते हैं, कुछ स्पेशल सेल्स होते हैं, क्या करते हैं? They take part in reproduction, they take part in sexual reproduction, ठीक है। अब देखो वेयर आर दिस फॉर्म्ड। अब गैमेट के बारे में मैं बात करूं तो देखिए गैमेट अगर हम मेल की बात करें तो इट इज स्पर्म सेल्स, ठीक है, और अगर मैं फीमेल की बात करूं तो गैमेट हम किनको कहेंगे? गैमेट हम कहेंगे एग सेल या ओवाम को। एनसीईआरटी है अपने पास तो एनसीईआरटी खोलो, ये डायग्राम आपको दिखेगा बेटा, ये है ओवाम, ठीक है, ह्यूमन ओवाम, फिगर 9.4 ऑफ एनसीईआरटी, आराम से खोल कर देखो। फिर फिगर 9.2 देखो एनसीईआरटी का बेटा, ये है स्पर्म सेल्स। स्पर्म सेल के तीन हिस्से हैं, number one is head, number two is middle piece and number three is the tail, ठीक है। तो ये जो दो हो गए, ये हो गए gametes. Ovum is present in female, sperm is present in male, ठीक है। तो इनको हम कहते हैं गैमेट। ये कुछ स्पेशल सेल्स है, ठीक है, कुछ स्पेशल सेल्स है जो sexual reproduction में पार्ट लेंगे। बट अब मेरा क्वेश्चन बेटा ये है, ठीक है, कि ये गैमेट्स कहाँ फॉर्म होते हैं? अभी अभी मैंने बताया है ये गैमेट्स कहाँ फॉर्म होते हैं। तो मैंने क्या बताया था कि स्पर्म सेल्स जो है बेटा टेस्टिस में फॉर्म होता है, है ना, स्पर्म सेल्स में टेस्टिस में फॉर्म होता है। और बेटा फीमेल में अगर आप देखोगे ओवाम, ओवाम की फॉर्मेशन कहाँ होती है? हमारे ओवरी में। तो मान लीजिए this is a structure of testis, ठीक है, this is a structure of testis. ध्यान से देखिए, टेस्टिस में बेटा छोटे-छोटे ऐसे कंपार्टमेंट्स बने हैं। बेटा ये एनसीईआरटी में नहीं है, समझाने के लिए बता रही हूं मैं, तो ध्यान से देखो। ये टेस्टिस है, टेस्टिस के अंदर ऐसे छोटे-छोटे बेटा कंपार्टमेंट्स बने हैं। इन कंपार्टमेंट्स में कुछ ऐसे ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है, नाम नहीं बताऊंगी मैं, बेकार में कंफ्यूजन होगी। सो ऐसे ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स है, इन ट्यूब्स के अंदर सेल डिवीजन होता है और इन ट्यूब्स के अंदर बेटा बनते हैं हमारे स्पर्म सेल्स, ठीक है, इन ट्यूब्स के अंदर बनते हैं स्पर्म सेल्स। तो इसीलिए मैंने कहा था कि टेस्टिस की में ही हमारे स्पर्म सेल्स की प्रोडक्शन होती है। तो क्या बोला मैंने, टेस्टिस है, टेस्टिस में बेटा बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे कंपार्टमेंट्स है और इन कंपार्टमेंट्स में सेल डिवाइड करता रहता है और बहुत सारे स्पर्म सेल्स की प्रोडक्शन होती है। सिमिलरली सिमिलरली बेटा ओवरी में अगर आप देखोगे, ओवरी के ये जो वॉल्स है, ठीक है, ओवरी के जो ये वॉल्स है बेटा, यहाँ पे डिवीजन होता रहता है और हमारे एग सेल की फॉर्मेशन होती रहती है, ठीक है। So from the walls of the ovary, again इन सबका नाम होता है बट अगेन नॉट रिक्वायर्ड, ठीक है। ये एग सेल की फॉर्मेशन कहाँ होता है बेटा? From the walls of the ovary. इतना आप याद रखोगे काफी है। इनफैक्ट इतना भी हमारे एनसीईआरटी में नहीं है, समझने के लिए मैंने बताया है, समझने के लिए बताया है कि हाँ स्पर्म सेल्स हमारे टेस्टिस में जो ये कंपार्टमेंट्स है उसके अंदर फॉर्म होते हैं और ओवरी जो है, ओवम जो है, तो एग जो है बेटा वो ओवरी के वॉल से फॉर्म होता है। क्लियर है सबको? कोई पूछेगा तो बता दोगे ना गैमेट क्या है और कहाँ फॉर्म होता है? गैमेट क्या है और कहाँ फॉर्म होता है बता दोगे? कोई पूछ लेगा तो बता दोगे ना? यस और नो? यस और नो बता दोगे? नहीं बताओगे? बताओगे यस और नो? अच्छा, आ, कुछ बच्चे लिख रहे हैं डाउट डाउट मैम डाउट। बेटा डाउट मत लिखो, डाउट को लिख डालो, डाउट को टाइप कर दो, है ना। यस, सो देखो पूछेंगे गैमेट क्या है तो special cell that takes part in reproduction, for example sperm cell in male, और उसके बाद क्या होगा एग सेल इन फीमेल। उसके बाद हम लिखेंगे कि ये हमारे टेस्टिकल्स में फॉर्म होते हैं स्पर्म सेल्स और हमारे ओवम जो है वो ओवरी के वॉल से फॉर्म होते हैं, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, what happens to the egg cell release every month. बेटा अब यहां देखो क्या होता है, हर महीने फीमेल के ओवरी से एक एग सेल रिलीज होता है। अब उस एग सेल के पास दो ऑप्शन होता है, ठीक है, उस एग सेल के पास दो ऑप्शन होता है। सो, अगर मैं बात करूं एवरी मंथ क्या होगा, एक एग सेल की या एक ओवम जो है बेटा वो रिलीज होता है। अब उसके पास दो ऑप्शन है। नंबर वन ऑप्शन क्या है, डीजेनरेट। नंबर वन ऑप्शन क्या है बेटा, डीजेनरेट हो जाता है। और नंबर टू ऑप्शन क्या होता है, अगर फर्टिलाइजेशन हो गया तो it will develop into the zygote, ठीक है। डीजेनरेट हो जाएगा तो it will come out as a menstrual flow या it will come out as a menstrual menstruation, ठीक है। तो एग सेल के पास दो ऑप्शन होते हैं, एग सेल के पास दो ऑप्शन होते हैं हर महीने, every month, this occurs every month. हर महीने बेटा एक एग सेल रिलीज होता है फ्रॉम द ओवरी। उसके पास दो ऑप्शन है, अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ डीजनरेट हो जाएगा, मेंस्ट्रुअल फ्लो के फॉर्म में बॉडी से बाहर निकल आएंगे। अगर बेटा फर्टिलाइजेशन हुआ तो क्या होगा, फर्टिलाइजेशन हुआ तो जाइगोट की फॉर्मेशन होगी, फिर फर्दर डेवलपमेंट होगी। तो यहां पे सबसे पहला पॉइंट हमें क्या लिखना है, हमें ये लिखना है if fertilization does not occur, ठीक है, मैं नंबर वन पॉइंट लिख रही हूँ, if fertilization does not occur क्या हो जाएगा भाई, द इनर लाइनिंग ऑफ, ठीक है, the inner lining of uterus shed, the inner lining of uterus shed और ब्रेक्स ऑफ, ठीक है, और ब्रेक्स ऑफ, उसके बाद क्या होगा, egg cell degenerate and flows as what, and flows as menstrual cycle, ठीक है, इसी को हम कहते हैं बेटा मेंस्ट्रुअल साइकिल इन फीमेल। और ये जो है प्यूबर्टी के टाइम में शुरू होता है। ये कब शुरू होगा, during the time of puberty, ठीक है। तो ये हो गया पहला ऑप्शन। अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो क्या होगा, इनर लाइनिंग ऑफ एंडोमेट्रियम टूट जाएगा, ठीक है, लाइनिंग टूट जाएगी, एग सेल डीजनरेट हो जाएगा और मेंस्ट्रुअल फ्लो हो जाएगा। ओके, क्लियर है यहां तक? क्लियर है यहां तक? Is it clear? Full form of DNA is deoxyribonucleic acid, ठीक है, ओके। तो ये बेटा हो गया पहला ऑप्शन। अब देखो सेकंड ऑप्शन क्या होता है, अगर फर्टिलाइजेशन होगा तो क्या होगा, अगर फर्टिलाइजेशन होगा तो क्या होगा। तो देखो अगर बेटा हम बात करें कि यहाँ पे फर्टिलाइजेशन हो गया तो सबसे पहले क्या है, फर्टिलाइजेशन क्या है, व्हाट इज फर्टिलाइजेशन। तो फर्टिलाइजेशन क्या है, fertilization is the fusion of male gamete, ठीक है, fusion of male gamete, that means sperm cells with female gamete, ठीक है, विथ फीमेल गैमेट। अब किसी किसी किताब में बेटा इसके लिए और एक वर्ड यूज होता है, that is syngamy. Syngamy word भी यूज होता है, बट फर्टिलाइजेशन को याद रखो, एनसीईआरटी में फर्टिलाइजेशन के बारे में बोलती है। फर्टिलाइजेशन क्या है, it is the fusion. Fusion का मतलब फ्यूज हो जाना, मिल जाना, fusion of male gamete sperm cells with the female gamete. अब फर्टिलाइजेशन की बात करें तो बेटा देखो फर्टिलाइजेशन क्लियर है, फर्टिलाइजेशन क्लियर है। अब जब फर्टिलाइजेशन होगा, आफ्टर फर्टिलाइजेशन क्या होगा बेटा, आफ्टर फर्टिलाइजेशन जाइगोट की फॉर्मेशन होगी। आफ्टर फर्टिलाइजेशन किसकी फॉर्मेशन होगी, जाइगोट की फॉर्मेशन। अब बच्चे मुझे पूछ रहे थे कि जाइगोट क्या है, तो जाइगोट बेटा फर्स्ट सेल, फर्स्ट सेल है आफ्टर फर्टिलाइजेशन, ठीक है, फर्स्ट सेल आफ्टर फर्टिलाइजेशन और फर्स्ट सेल आफ्टर फ्यूजन, ठीक है, from where An entire organism is formed, ठीक है, इसको हम कहेंगे जाइगोट। क्लियर है सबको जाइगोट क्या है? Organism is formed. Zygote क्या हो जाएगा बेटा? जाइगोट वो पहला सेल होगा। देखो स्पर्म सेल्स और एग सेल्स फ्यूज्ड हो गए, ठीक है, स्पर्म सेल्स और एग सेल्स फ्यूज्ड हो गए। फ्यूज्ड होने के बाद जो बेटा पहला सेल बनेगा, ठीक है, पहला सेल बनेगा जिससे पूरी की पूरी ऑर्गेनिज्म की फॉर्मेशन होगी, उसको हम क्या कहेंगे बेटा? उसको हम कहेंगे जाइगोट। तो दो ऑप्शंस होते हैं, every month from the ovary egg cell release होगा। अगर फर्टिलाइजेशन नहीं है तो मेंस्ट्रुअल साइकिल के फॉर्म में यूटरस प्लस एग बेटा डिजेनरेट हो जाएगा। अगर फर्टिलाइजेशन होगा तो जाइगोट की फॉर्मेशन होगी, ठीक है, जाइगोट की फॉर्मेशन होगी। अब फर्टिलाइजेशन के कुछ टाइप्स होते हैं, कौन बताएगा? कौन बताएगा फर्टिलाइजेशन के कितने टाइप्स होते हैं? कौन बताएगा फर्टिलाइजेशन के कितने टाइप्स होते हैं? How many types of fertilization are there? How many types of fertilization are there? दो टाइप के होते हैं। यस, वेरी गुड, एक बच्चे ने आंसर दिया दो। क्या क्या होते हैं बेटा, क्या क्या होते हैं फटाफट से बता दो, क्या क्या होते हैं फटाफट से बता दो। यस, दो तो मुझे समझ में आ गया, दो क्या क्या है? नंबर वन, देखो दो टाइप के फर्टिलाइजेशन होते हैं। ये जो पहला फर्टिलाइजेशन है ये क्या है बेटा? ये है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। क्या है? External fertilisation. उसके अलावा सेकंड जो फर्टिलाइजेशन है इट इज इंटरनल फर्टिलाइजेशन, ठीक है। फर्टिलाइजेशन और Animals में अगर आप देखोगे फर्टिलाइजेशन दो टाइप के होते हैं, एक्सटर्नल बॉडी से बाहर, इंटरनल बॉडी के अंदर, ठीक है, एक्सटर्नल बॉडी से बाहर, इंटरनल बॉडी के अंदर। तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन में क्या होगा याद रखिए, फर्टिलाइजेशन और fusion occurs in external media. कहां होगा? It occurs in external medium. जैसे कि अगर आप देखोगे एक्सटर्नल मीडियम क्या हो सकता है, फॉर एग्जाम्पल वाटर, ठीक है, वाटर भी हो सकता है। तो यहां पे क्या होगा, फर्टिलाइजेशन बॉडी के अंदर नहीं होगा, बॉडी के बाहर होगा, एक्सटर्नल मीडियम में होगा। फॉर एग्जाम्पल वाटर। किस किस में होता है बेटा एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन? फ्रॉग में देखने को मिलेंगे, फिशेस में आपको एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलेंगे। इनफैक्ट अगर आप देखोगे ऐसे बहुत सारे हमारे एक्वाटिक ऑर्गेनिजम्स होंगे जिसमें बेटा एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होंगे। डायग्राम में देखो ये फ्रॉग है और ये सारे के सारे जितने भी आपको दिख रहे हैं these are the eggs of the frog, ठीक है, these are the eggs of the frog. तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन क्या है भाई? एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है जहां पे फ्यूजन, जहां पे बेटा फर्टिलाइजेशन जो है बॉडी के बाहर हो रहा है, जैसे कि फिशेस में होता है, जैसे कि फ्रॉग्स में होते हैं।
इंटरनल फर्टिलाइजेशन, इंटरनल फर्टिलाइजेशन में क्या होगा बेटा? Fusion of male and female gamete जो है, फ्यूजन कहाँ होगा? इनसाइड, इनसाइड फीमेल बॉडी, ठीक है। फ्यूजन जो होता है वो फीमेल बॉडी के अंदर होता है। फॉर एग्जाम्पल इसमें हम लिख सकते हैं all higher animals like human, ठीक है, मुर्गी भी बेटा, इनमें भी बेटा इनफैक्ट इंटरनल फर्टिलाइजेशन होते हैं, ठीक है। उसके बाद कैट, काउ, कुछ भी लिख सकते हो, जितने भी हायर हमारे ऑर्गेनिजम्स होते हैं, इनफैक्ट मैमल्स होते हैं, उनमें क्या होता है बेटा, उनमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। दैट मीन्स फ्यूजन जो है बेटा वो बॉडी के अंदर होता है, फीमेल बॉडी के अंदर होता है। अब फर्टिलाइजेशन इन ह्यूमंस की बात करते हैं, ठीक है। ये डायग्राम दिया गया है एनसीईआरटी में, दैट इज फिगर 9.5। तो यहाँ पे देखिए दिस इज द ओवम, ठीक है, दिस इज द ओवम, ये एग सेल है बेटा। और उसके बाद आप देख पा रहे हो ये सारे के सारे स्पर्म सेल्स है। लेकिन ह्यूमन की जो फर्टिलाइजेशन है उसकी खासियत क्या है? Only one sperm cell will fuse only one egg, ठीक है। हमेशा बेटा एक एग सेल के साथ एक ही स्पर्म सेल फ्यूज होता है। अब कहने को millions of sperm cells are released, ठीक है, मिलियंस ऑफ, हजार million of sperm cell release होता है, लेकिन सारे स्पर्म सेल फीमेल जो हमारे एग सेल्स है उसके अंदर नहीं एंटर कर पाते। Only one sperm cell fuses with the egg cell. तो यहाँ पे अगर थोड़ा डायग्रामेटिकली समझे, इसी चीज को थोड़ा बेटा डायग्रामेटिकली समझे, मान लीजिए ये हमारा है ओवाम, ठीक है, ये ओवाम है। उसके बाद प्रोसेस को समझो बेटा, बहुत सारे स्पर्म सेल्स होंगे जो इस ओवाम को अप्रोच करेंगे, ठीक है, बट सारे स्पर्म सेल्स एंटर नहीं कर पाएंगे। Only one sperm cells will enter the ovum, ठीक है। ओवाम की जो ये बाउंड्री है सिर्फ एक ही स्पर्म सेल बेटा क्रॉस कर पाएगा, बाकी सारे के सारे स्पर्म सेल्स बाहर के बाहर रह जाएंगे, ठीक है, बाहर के बाहर रह जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए नंबर वन डायग्राम में क्या है, मैनी स्पर्म सेल्स, ठीक है, रिचेस ओवाम, ठीक है, many sperm cells reaches ovum, ये नंबर वन पॉइंट है। सेकंड में क्या हो रहा है, ओनली वन सेल एंटर्स, ठीक है, ओवाम की जो बाउंड्री है सिर्फ एक ही सेल बेटा एंटर कर पाता है। और उसके बाद देखिए ओवाम का न्यूक्लियस ड्रॉ कर देती हूं मैं। उसके बाद देखिए होगा क्या, स्पर्म सेल पूरा का पूरा सेल बेटा ओवाम में एंटर नहीं करता, स्पर्म सेल यहीं पे रह जाता है और जो न्यूक्लियस है वो ट्रेवल करता है, ठीक है। रेड कलर में जो ये है दैट इज द न्यूक्लियस। तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें बेटा मेल न्यूक्ली, क्या है बेटा, मेल न्यूक्ली या मेल न्यूक्लियस एंटर्स ओवाम या एग साइटोप्लाज्म, ठीक है, एग साइटोप्लाज्म। उसके बाद देखिए क्या होगा बेटा, उसके बाद ये जो दो न्यूक्लियस है, मेल न्यूक्ली और फीमेल न्यूक्ली, ठीक है, ये जो दो न्यूक्लियस है, मेल न्यूक्ली और फीमेल न्यूक्ली, दोनों फ्यूज्ड हो जाएँगे। ध्यान से समझिए, इतना इन डिटेल एनसीईआरटी में नहीं है, समझने के लिए मैंने ड्रॉ किया है, एनसीईआरटी में बस यही डायग्राम है बेटा। तो दोनों male and female nuclei fuse हो जाएँगे और ये जो पहला सेल बनेगा जिससे बेटा अब एक पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म बनेगा, उसको हम क्या कहेंगे, zygote. So this is the process of fertilization. ये होता है फर्टिलाइजेशन में, ठीक है, ये होता है फर्टिलाइजेशन में। सबसे पहले क्या होगा बेटा, many sperm cell will approach the ovum, ठीक है, बहुत सारे स्पर्म सेल्स पहुँचेंगे ओवम तक, but only one sperm cell will enter the ovum, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, उस स्पर्म सेल की जो न्यूक्लियस है वो बेटा ओवम के न्यूक्लियस की तरफ जाएगा, फ्यूजन हो जाएगा, ठीक है, फ्यूजन हो जाएगा, यहाँ लिख देती हूँ मैं, फ्यूजन हो जाएगा। फ्यूजन को ही फर्टिलाइजेशन कहते हैं। फ्यूजन का मतलब मिल जाना, ठीक है, फ्यूज्ड हो जाना। तो बेटा फ्यूजन हो गया, पहला सेल बना। आप देखो पहले न्यूक्लियस या तो येलो था या तो रेड था, लेकिन जो नया न्यूक्लियस बना उसमें आधा येलो आधा रेड है। तो फ्यूजन से जो बेटा नया सेल बना, that cell is known as zygote. That cell is known as zygote. Clear है सबको? Is it clear to everyone? बेटा देखो ट्विंस के दो अलग-अलग टाइप्स होते हैं, ठीक है, ट्विंस के दो अलग-अलग टाइप्स होते हैं। आइडेंटिकल ट्विंस एक ही जाइगोट से बनता है, नॉन आइडेंटिकल ट्विंस दो अलग-अलग जाइगोट से बनते हैं। लेकिन अगेन ट्विंस वाला कॉन्सेप्ट अलग है, ठीक है, हायर कॉन्सेप्ट है। फिलहाल बस फर्टिलाइजेशन समझ में आया कि नहीं भाई हमको ये बताओ, ठीक है, समझ में आ गया? समझ में आ गया? आगे बढ़े, आगे बढ़े, समझ में आ गया बेटा? फर्टिलाइजेशन का मतलब ही फ्यूजन है। फ्यूजन और फर्टिलाइजेशन दो अलग चीज नहीं है। फर्टिलाइजेशन प्रोसेस का नाम है और हम इसको कॉमनली फ्यूजन कहते हैं। फ्यूजन का मतलब मिल जाना, ठीक है, फ्यूजन का मतलब मिल जाना। क्लियर है? थम्स अप कर दो फटाफट से। साइटोप्लाज्म क्या है बेटा? सेल वाले चैप्टर में देखोगे हर सेल के अंदर कुछ लिक्विड कंटेंट होता है, फ्लूइड कंटेंट होता है, उसको साइटोप्लाज्म कहते हैं। उसको हम सेल वाले चैप्टर के लिए छोड़ देते हैं, हैं? सेल वाले चैप्टर के लिए छोड़ देते हैं। ओके, सो देखो बेटा ये था फर्टिलाइजेशन इन ह्यूमन। अब देखो what happens after fertilization. Zygote तो बन गया, फर्टिलाइजेशन तो हो गया, अब उसके बाद क्या होगा? उसके बाद देखो क्या होगा, उसको समझने के लिए सबसे पहले बेटा हमें ड्रॉ करना पड़ेगा फेलोपियन ट्यूब का एक हिस्सा और यूटेरस का एक हिस्सा। देखो ये जो पूरा प्रोसेस हो रहा है ना, ये पूरा प्रोसेस कहाँ हो रहा है? ये पूरा प्रोसेस बेटा हो रहा है फेलोपियन ट्यूब में, है ना, पूरा प्रोसेस हो रहा है बेटा फेलोपियन ट्यूब में। अब देखो जो एग सेल था, ठीक है, जो एग सेल था और जो बेटा स्पर्म सेल था, दैट मींस जो फर्टिलाइजेशन थी, मैंने बताया था आपको कहाँ था ये बेटा फर्टिलाइजेशन कहाँ हुआ था, ये फर्टिलाइजेशन बेटा हुआ था हमारे फेलोपियन ट्यूब में। तो अब जो हम ये पूरा प्रोसेस पढ़ रहे थे ना अभी अभी, ये बेटा यहाँ हो रहा था, ठीक है, यहाँ हो रहा था। अब देखो इसके बाद जो नया सेल बना, ठीक है, इसके बाद जो ये नया सेल बना, ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा जाइगोट, ठीक है। अभी जो जाइगोट है बेटा वो सबसे पहले एक से दो, फिर दो से चार, चार से आठ, ठीक है, चार से आठ, ऐसे धीरे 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 बढ़ता जाएगा, उसकी क्वांटिटी बढ़ती जाएगी। एक से दो सेल, दो से चार, चार से आठ, फिर आठ से बेटा थर्टी सिक्स, मल्टीपल्स में ये डिवाइड करता जाएगा और बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। फिर एक टाइम पे आप देखोगे कुछ इस टाइप का एक स्ट्रक्चर बन जाएगा, ठीक है, कुछ इस टाइप का एक स्ट्रक्चर बन जाएगा। अब इस स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं बेटा, इस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं ब्लास्ट्यूला। बट अगेन इतना इन डिटेल हमको नहीं चाहिए, बस मैंने बता दिया है समझने के लिए। अब ये जो स्ट्रक्चर है ब्लास्ट्यूला, ये जाकर क्या होगा बेटा, ये हमारे यूटरस में जाकर समा जाएगा, ठीक है, ये हमारे यूटरस में जाकर समा जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये नंबर वन पॉइंट क्या हो रहा है बेटा, नंबर वन पॉइंट यहाँ पे हो रहा है फर्टिलाइजेशन, ठीक है। फर्टिलाइजेशन के बाद क्या हुआ बेटा, जाइगोट बना। फर्टिलाइजेशन के बाद क्या हुआ, जाइगोट बना, नंबर टू पॉइंट। थ्री में क्या हो रहा है, थ्री फोर फाइव, यहाँ पूरा अगर आप देखोगे यहाँ पे क्या होगा, डिवीजन ऑफ जाइगोट, ठीक है। जाइगोट में बेटा डिवाइड हो रहा है, सेल की फॉर्मेशन हो रहा है, नए नए सेल बनते जा रहे हैं। और उसके बाद ब्लास्टुला वाले स्टेज में जाकर क्या हो गया, it is implanted, implanted in uterus. Implanted in uterus का मतलब है कि हमारे यूटेरस में जाकर बेटा ये अटैच्ड हो गया है, चिपक गया है। तो फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होगा, फर्टिलाइजेशन के बाद सबसे पहले भाई बनेगा जाइगोट, एक सेल, सेल में डिवीजन होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा। फिर बेटा क्या बनेगा, एक ऐसा स्टेज आएगा जिसको हम कहते हैं ब्लास्ट्यूला। नाम याद नहीं है कोई दिक्कत नहीं, भूल जाओ, ठीक है, नाम को आप आराम से भूल सकते हो, ये नाम आपके लिए नहीं है, ठीक है, समझाने के लिए मैंने बोला है। तो बेटा एक ब्लास्ट्यूला स्टेज आएगा, ब्लास्ट्यूला स्टेज में जाकर ये हम फीमेल के यूटेरस में जाकर चिपक जाता है, फीमेल के यूटेरस में जाकर अटैच हो जाता है, और इसको हम क्या कहते हैं, इसको बेटा हम कहते हैं इम्प्लांटेशन। क्लियर है सबको? फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होता है, क्लियर है? तो ये पूरी की पूरी प्रोसेसिंग क्या हो रही है, पूरी की पूरी प्रोसेसिंग बेटा हो रहा है फेलोपियन ट्यूब या ओविडक्ट में, ठीक है, फेलोपियन ट्यूब में हो रहा है, लेकिन एनसीईआरटी में ओविडक्ट है तो ओविडक्ट भी याद रखो, और यूटेरस में, दो चीजों में हो रही है पूरी की पूरी पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट।
क्लियर है? किसी को डाउट है तो बेटा यहाँ पूछ सकते हो, अदरवाइज हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे। क्लियर है सबको? कुछ डाउट है? Anyone, anyone, any doubt? Anyone, any doubt in the post fertilization event? देखो गैमेट फॉर्म हुआ, स्पर्म सेल एग सेल फॉर्म हुआ, प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट, उसके बाद फ्यूजन हुआ, फर्टिलाइजेशन इवेंट, फिर बेटा जाइगोट से एम्ब्रायो की फॉर्मेशन हो रही है, इंप्लांटेशन हो रही है, ये क्या हो गया? Post fertilization event. रिवाइज कैसे करें बेटा? देखो बायो में डायग्राम याद रखो, ठीक है, बायो में डायग्राम याद रखो, अपने आप रिवाइज होता रहेगा, ठीक है, अपने आप रिविजन होता रहेगा। ओके चलो, नहीं है डाउट, मैक्सिमम बच्चों को डाउट नहीं है, तो आगे बढ़ते हैं डेवलपमेंट ऑफ द फिटस में। तो देखो बेटा मैंने आपको क्या बोला, सबसे पहले तो जाइगोट फॉर्म होता है, ठीक है, जाइगोट के बाद आपको कुछ एक इस टाइप का स्ट्रक्चर दिखेगा, आपने देखा भी होगा कभी डायग्राम्स में। इसको बेटा हम कहते हैं एम्ब्रायो। इसको क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं एम्ब्रायो। इसमें और डिफरेंशिएशन आएगा, हाथ पैर सब कुछ बन जाएगा। फिर एक टाइम बाद अगर आप देखोगे इस टाइप का बेटा एक इंडिविजुअल बन जाएगा। I know बहुत ही सुंदर डायग्राम <laughs> बना दिया मैंने, कोई बात नहीं। इस टाइप का एक बेटा इंडिविजुअल बन जाएगा, इसको हम कहेंगे फिटस, जो कि क्या होगा, मोर ह्यूमन लाइक होगा, ठीक है, ये दिखने में ज्यादा ह्यूमन जैसा होगा। तो तीन डिवीजन है। तो यहाँ पे ये क्या है बेटा, ये देख रहे हो पूरा ह्यूमन है, एक देखकर ही पता लग रहा है कि हाँ इंसान का ही बच्चा है। तो ये है हमारा फिटस। अब फिटस की डेवलपमेंट में देखो, एक फिटस जो है नाइन मंथ अपने माँ के यूटरस में डेवलप होता है, है ना। एक फिटस जो है बेटा नाइन मंथ अपने माँ के यूटरस में डेवलप होता है। तो उसको जाहिर सी बात है खाना पीना या वेस्ट प्रोडक्ट को रिमूव करना होता होगा, होता होगा कि नहीं? Every organism need excretion, every organism need digestion, every organism need nutrition. सबको चाहिए ना खाना पीना, सबको चाहिए खाना पीना, यस और नो, या नहीं चाहिए? ऐसे ही जिंदा रहता है, ऐसे ही जिंदा रहता है, सबको चाहिए होता है, सबको चाहिए होता है, है ना? यस। देखो बेटा, जब एक फिटस नाइन मंथ में माँ के यूटरस में डेवलप होता है ना, तो उसको ऑक्सीजन की भी जरूरत पड़ती है, उसको खाने की भी जरूरत पड़ती है, और उसको बेटा वेस्ट प्रोडक्ट को रिमूव करने की भी जरूरत पड़ती है। और ये सब कुछ कैसे करता है? With the help of a structure called placenta, ठीक है, प्लासेंटा नाम के एक स्ट्रक्चर के हेल्प से करता है। तो अगर मैं आपको यहां बोलूं भाई प्लासेंटा क्या है, व्हाट इज अ प्लासेंटा, तो प्लासेंटा जो है इट इज एन ऑर्गन और स्ट्रक्चर, कुछ भी कह लो, it is an organ and structure which helps in, क्या करेंगे, ऑर्गन और structure which helps in excretion, ठीक है, उसके बाद क्या होगा, सप्लाई ऑक्सीजन, ठीक है, supply oxygen and also nutrients, also nutrition to the fetus. ठीक है, तो जो भी डेवलपिंग फिटस है, जो भी बेटा डेवलपिंग बच्चा है, उसको खाना पीना, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव करना, ये सब कुछ कौन करवाएगा? प्लासेंटा करवाएगा। और अगर आप देखोगे ये जो प्लासेंटा है इससे कनेक्टेड है। आप यहाँ पे ध्यान से देखो, ये जो प्लासेंटा है रेड कलर के एक कॉर्ड से कनेक्टेड है। ये जो रेड कलर का कॉर्ड है बेटा, इस कॉर्ड को हम कहते हैं अम्बिलिकल कॉर्ड। क्या कहते हैं बेटा इसको? हम कहते हैं अम्बिलिकल कॉर्ड। बेटा सबके पेट में नाभि है, नेवल सबके पेट में होते हैं, सबके पेट में नाभि है ना, सबके पेट में है नाभि, यस और नो? अरे बच्चे बड़े स्लो चल रहे हैं, नहीं ऐसा कैसे चलेगा, फटाफट से आंसर करो। सबके पेट में होते हैं नेवल, यस और नो? यस होते हैं। तो ये नेवल क्या है बेटा जो हमारे पेट में प्रेजेंट होते हैं? This is the attachment point. इस नेवल के थ्रू ये बेटा यहां से हमारे अम्बिलिकल कॉर्ड माँ के प्लासेंटा से अटैच होता है, ठीक है, माँ के प्लेसेंटा से अटैच होता है और इसी से एक डेवलपिंग फिटस को खाना पीना, हवा पानी सब कुछ मिलता है, ठीक है, खाना पीना हवा पानी सब कुछ मिलता है। तो ये जो रेड कलर का आपको दिख रहा है, it is the umbilical cord. Placenta क्या है? ऑर्गन है, स्ट्रक्चर है, ठीक है, माँ के ब्लड से बनता है। और ये क्या होता है बेटा? एक्सक्रीशन में हेल्प करते हैं, सप्लाई ऑक्सीजन करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करते हैं, न्यूट्रिशन देते हैं फिटस को। प्लस और एक पॉइंट यहाँ पे याद रखना है, मैं यही लिख देती हूँ बेटा। सो प्लासेंटा इज क्या हो जाएगा? Placenta is attach to what? So placenta is attach to the fetus, ठीक है, placenta is attach to the baby या to the fetus by umbilical cord. और जब बेटा हम पैदा हो जाते हैं बच्चे तो क्या होता है, ये कॉर्ड कट कर दिया जाता है और यही कॉर्ड, इसी के इंप्रेशन बेटा नेवल के रूप में, नाभि के रूप में हमारे पेट में पूरी जिंदगी प्रेजेंट रहता है। So it is the attachment point of the umbilical cord. Okay, सबको क्लियर हो गया, समझ में आ गया तीनों इवेंट्स? एक वीडियो देख ले, वीडियो के थ्रू समझने की कोशिश करें क्या होता है sexual reproduction in ह्यूमंस में, करेगी नहीं? वीडियो देख ले फटाफट, समझने की कोशिश करें क्या होता है sexual reproduction in ह्यूमंस में। अभी जो जो चीजें हमने समझे, fertilization event and post fertilization event, दोनों को समझे। बेटा चैप्टर खत्म ही हो गया, अभी क्यों ब्रेक चाहिए, बस कुछ थोड़ा सा पॉइंट है डिस्कस कर लेते हैं, फिर एंजॉय योर संडे, है ना। कल फिर मंडे है, नई शुरुआत करनी है, नई नई वीक है, नए दिन है।
ओके, चलो चलो शुरू करते हैं। देखो बेटा यहाँ पे अगर आप देखोगे, okay just wait a minute, हाँ तो यहाँ पे अगर आप देखोगे सबसे पहले हम देखने वाले हैं फर्टिलाइजेशन इवेंट। तो ऐसे बेटा millions of sperm cells release होते हैं and they move towards the fallopian tube, they started moving towards the ovum. आप देख सकते हो ये जितने भी बेटा स्पर्म सेल्स है कहाँ पहुंच रहे हैं, ये सारे के सारे स्पर्म सेल्स बेटा ओवम को अप्रोच कर रहे हैं। ये सबसे पहले अगर आप देखोगे बर्थ कैनल से होते हुए बेटा, बर्थ कैनल से होते हुए ये ओवम तक पहुंचते हैं। अब जैसे कि मैंने बताया जितने भी बेटा स्पर्म सेल्स अप्रोच हो, millions of sperm cell will approach the ovum, but आप देखिए ओवम के सरफेस में बहुत सारे स्पर्म सेल्स अटैच हो गए हैं, बट इनमें से सारे के सारे बेटा स्पर्म सेल्स एंटर नहीं कर पाएंगे। Only one sperm cell will enter. आप देख सकते हो बस एक ही स्पर्म सेल एंटर कर गए हैं और वो जो स्पर्म सेल्स है अपने न्यूक्लियस को बेटा उसने साइटोप्लाज्म में रिलीज कर दिया है, ठीक है, अपने न्यूक्लियस को उसने साइटोप्लाज्म में रिलीज कर दिया है। न्यूक्लियस में क्रोमोसोम्स होते हैं, ये जो एक्स एक्स आपको दिख रहा है ये सारे के सारे क्रोमोसोम्स है। अब ये क्रोमोसोम्स आपस में फ्यूज्ड हो गए। फ्यूज्ड होने के बाद ये जो बेटा नया सेल बना इसको हम कहेंगे जाइगोट। इसको क्या कहेंगे? इसको हम कहेंगे जाइगोट। आप देख रहे हो अब जाइगोट डिवाइड हो रहा है, एक से दो, दो से चार, फिर चार से आठ, ऐसे बेटा डिवाइड होते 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 एक छोटा सा आप देख रहे हो एक मटर के दाने जैसा छोटा सा स्ट्रक्चर बन गया है, इसको हम कहेंगे ब्लास्ट्यूला। अब इस स्टेज में क्या होगा बेटा, इस स्टेज में जाकर ये यूटरस तक पहुंचेगा, ठीक है। आप देखो ये ट्रेवल कर रहा है फेलोपियन ट्यूब से ट्रेवल करते हुए ये अब पहुंचा यूटरस में। अब यूटरस में ये देखिए धीरे से यूटरस के लाइनिंग में अटैच हो जाएंगे। आप देख पा रहे हो यूटरस के लाइनिंग में अटैच हो गए, यूटरस में ये एम्बेड हो गए, इसको हम कहते हैं इम्प्लांटेशन। उसके बाद क्या होगा बेटा, अब धीरे धीरे इसमें डेवलपमेंट आने लगेगी, धीरे धीरे और डिवाइड करेगा ये, और डिवाइड करते करते आप एक टाइम पे देखोगे एक छोटा सा एम्ब्रायो बनेगा। क्या बनेगा? एक छोटा सा एम्ब्रायो। एम्ब्रायो इसको इसीलिए कहा गया है क्योंकि फिलहाल आप नहीं पता लगा पा रहे हो कि ये ह्यूमन है कि क्या है। ये जो स्ट्रक्चर है, this is the structure of embryo. ये बेटा एम्ब्रायो का स्ट्रक्चर है। अब embryo throughout the nine month develop होता रहेगा, ठीक है। नौ महीने में ये बेटा डेवलप होता रहेगा। सबसे पहले उसकी धड़कनें आएगी, हार्ट की डेवलपमेंट होगी, फिर इस एम्ब्रायो में धीरे धीरे बेटा हाथ, डिजिट्स की डेवलपमेंट होगी, हाथ पैरों की डेवलपमेंट होगी। इस एम्ब्रायो में फिर धीरे धीरे बेटा सेंस ऑर्गन्स, आंखें, फिर कान, इन सब की धीरे धीरे डेवलपमेंट होगी। तो throughout the period of nine month इसके ऑर्गन्स डेवलप होंगे और एक टाइम में ये एक कंप्लीट ह्यूमन में डेवलप हो जाएंगे, ठीक है, एक कंप्लीट ह्यूमन में डेवलप हो जाएंगे। तो ये है बेटा process of sexual reproduction in human, ठीक है।
तो सबको क्लियर है? सबको समझ में आया? Is it clear to everyone? Is it clear to everyone? सबको समझ में आया किस तरीके से होता है बेटा एक फिटस की डेवलपमेंट, किस तरीके से होता है एक फिटस की development? Is it clear to everyone? बेटा देखिए ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ समझने के लिए था, ठीक है, हमको बस इसको समझना था, ठीक है। इम्प्लांटेशन का मतलब है बेटा attachment of the baby to the uterus, ठीक है, that is implantation, attachment of the baby, attachment of the fetus to the, not fetus exactly, we can say blastula to the uterus. Okay, तो अब देखिए कुछ हमारे रिलेटेड पॉइंट्स है बेटा इसी चैप्टर में। Number one is the viviparous, ठीक है, वाइवापेरस क्या होता है, और number two is the oviparous, ठीक है। अब यहां पे देखोगे, आप देखोगे बेटा कुछ Animals होते हैं, they give birth to the young ones, ठीक है, क्या हो जाएगा, they give birth to the young ones, ठीक है, और इनको हम क्या कहते हैं, इनको हम कहते हैं वाइवापेरस। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल काउ एक्सेट्रा। तो इनको हम कहेंगे वाइवापेरस ऑर्गेनिज्म, वाइवापेरस एनिमल। ठीक उसी तरीके से आप देखोगे बेटा कुछ Animals ऐसे भी होते हैं, दे ले एग्स, है ना, अंडे देते हैं। फॉर एग्जाम्पल डक, सारे के सारे birds in fact, hen etcetera, excuse me, तो उनको हम कहते हैं ओविपेरस। दो कॉन्सेप्ट है एनसीईआरटी में रिलेटेड है, ठीक है। वाइवापेरस क्या होता है, ओविपेरस क्या होता है। Viviparous which give birth to the young ones, oviparous क्या होता है, विच ले एग्स। एग्जाम्पल में ह्यूमन, काउ एग्जाम्पल है वाइवापेरस का। ओविपेरस का एग्जाम्पल है हमारे duck, hen and so on. अब जो लास्ट टॉपिक रह जाता है बेटा एनसीईआरटी से, that is मेटामॉर्फोसिस, ठीक है। मेटामॉर्फोसिस कौन बताएगा, व्हाट इज मेटामॉर्फोसिस? मेटामॉर्फोसिस क्या होता है, व्हाट इज मेटामॉर्फोसिस क्या होता है, कौन बताएगा, फटाफट से बता दो। मेटामॉर्फोसिस क्या होता है भाई? इट इज दी डेवलपमेंट, ठीक है, क्या है, इट इज दी डेवलपमेंट और डिफरेंशिएशन, ठीक है, क्या हो जाएगा, इट इज द डेवलपमेंट और डिफरेंशिएशन इन Animals, ठीक है, differentiation in animals from young ones to the adult one, ठीक है।
क्या है बेटा? It is a drastic change. Okay, drastic change कह लो, डेवलपमेंट कह लो, डिफरेंशिएशन कह लो, तो ये सारे क्या है बेटा? ये सारे हैं हमारे मेटामॉर्फोसिस। अब किताब में दो एग्जाम्पल दिया गया है मेटामॉर्फोसिस का, एक तो हो गया फ्रॉग का, इनफैक्ट फ्रॉग का डायग्राम भी दिया गया है एनसीईआरटी में, और दूसरा बेटा सिल्क वॉर्म का फ्लो डायग्राम दिया गया है। अगर आप देखोगे फ्लो डायग्राम दिया गया है सिल्क वॉर्म का, तो हम यहाँ दोनों के लाइफ साइकिल डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर आप life cycle of a frog देखोगे तो क्या होता है बेटा? Life cycle of a frog में आप देखोगे एग्स होते हैं, ठीक है, एग्स है नंबर वन। फर्टिलाइजेशन हुआ बेटा, एम्ब्रायो बन गया। एम्ब्रायो से जो पहला इंडिविजुअल बनता है दैट इज द टैडपोल, ठीक है। एम्ब्रायो से जो पहला इंडिविजुअल बनता है उसको हम कहते हैं टैडपोल। अब टैडपोल में धीरे धीरे आप देखोगे टांगे आने लगती है, लेग्स आने लगते हैं। पहले दो लेग आते हैं, फिर चार लेग आते हैं। तो धीरे धीरे टैडपोल क्या होता है, एक यंग फ्रॉग में कन्वर्ट हो जाता है। एक यंग फ्रॉग साइज में ग्रो करता है और अल्टीमेटली एक एडल्ट फ्रॉग में ग्रो कर जाता है। तो यहाँ पे बेटा ये क्या है, इसको हम कहते हैं मेटामॉर्फोसिस। दैट मीन्स उनके लाइफ साइकिल में कुछ ऐसे स्टेजेस है जो किसी का किसी से कोई कनेक्शन नहीं है। अब आप देखोगे एक ह्यूमन से हमेशा ह्यूमन जैसा बेबी ही पैदा होता है, यस और नो? यस और नो? एक ह्यूमन से हमेशा ह्यूमन जैसा बेबी ही बनता है या कुछ अलग टाइप के बेबी बनते हैं बाद में ह्यूमन बन जाते हैं? ह्यूमन में क्या होता है बेटा, ह्यूमन में हमेशा ह्यूमन जैसे बेबी ही बनते हैं, राइट? यस और नो? नहीं पता नहीं है क्या बनता है भाई बेटा ह्यूमन में? यस यस डेफिनेटली ह्यूमन में हमेशा ह्यूमन जैसा बेबी ही बनता है। दैट मीन्स ह्यूमन में जो डेवलपमेंट है, ठीक है, यहाँ पे मैं बता दूं ह्यूमन में जो बेटा डेवलपमेंट है, या चलो पहले वाले पेज में बता देती हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है। तो यहाँ पे देखिए बेटा डेवलपमेंट जो होते हैं दो टाइप के होते हैं। एक तो होता है बेटा डायरेक्ट डेवलपमेंट, ठीक है, दूसरा होता है बेटा इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। एक होता है डायरेक्ट डेवलपमेंट, दूसरा होता है इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। अब जैसे कि मैंने आपको ह्यूमन में बोला, ह्यूमन में क्या होता है, ह्यूमन में बेटा ह्यूमन जैसा ही बच्चा पैदा होता है, है ना। मान लो अगर ये एक ह्यूमन है तो इससे बेटा एक छोटा सा ह्यूमन ही पैदा होगा, देखने में बिल्कुल उसी की तरह होगा। बट फ्रॉग में अगर आप देखोगे क्या होगा बेटा, फ्रॉग में यहाँ पे हमने क्या देखा, फ्रॉग में हमने देखा पहले तो एग था, एग से बेटा एक टैडपोल बना, है ना, फिर टैडपोल से टैडपोल विद लेग्स बन गए, और उसके बाद जाकर बेटा वो हमारे मॉडर्न डे फ्रॉग बन गया, ठीक है। डायग्राम पे ध्यान मत दो, डायग्राम पे मत ध्यान दो, इसको बेटा मेन पॉइंट पे ध्यान दो। डायरेक्ट डेवलपमेंट में क्या होगा, ह्यूमन से ह्यूमन जैसा बेबी ही बन रहा है, that is a direct development, कोई इंटरमीडिएट स्टेज नहीं है, ठीक है, कोई इंटरमीडिएट स्टेज नहीं है। इंटरमीडिएट का मतलब है कोई बीच का स्टेज नहीं है, जबकि डायरेक्ट इनडायरेक्ट में क्या होगा, इंटरमीडिएट स्टेज प्रेजेंट होगा। कभी कभार इसको हम लार्वा वगैरह भी कहते हैं। तो इसमें क्या होगा बेटा, इंटरमीडिएट स्टेज प्रेजेंट होगा। दैट मींस फ्रॉग से सीधा फ्रॉग नहीं बनेंगे, फ्रॉग से पहले टैडपोल, टैडपोल में फिर टांगे आएंगे, टांगे आने के बाद फिर क्या होगा, एक कंप्लीट फ्रॉग बन जाएगा। तो यहां पे अगर आप देखोगे इनडायरेक्ट डेवलपमेंट को ही हम क्या कहते हैं, मेटामॉर्फोसिस, दैट इज चेंजेस और development of organism from young one to the adult one, ठीक है, from the young one to the adult one. तो ये हो गया life cycle of a frog. दूसरा लाइफ साइकिल जो एनसीईआरटी में दिया गया है वो है सिल्क वॉर्म का। डायग्राम नहीं है, बस ये डायग्राम है, फ्लो डायग्राम है एनसीईआरटी में कि लार्वा है, कैटरपिलर है, एग से बेटा, एग से लार्वा या कैटरपिलर बनता है, फिर प्यूपा बनता है और उसके बाद जाकर एक एडल्ट बनता है, ठीक है। ये फ्लो डायग्राम एनसीईआरटी में दिया गया है। डायग्राम मैंने इसलिए ऐड किया है ताकि आपको याद रहे। नंबर वन पॉइंट एग है बेटा, एग में हैचिंग हो गई, पहला जो बना लार्वा, ठीक है, लार्वा बना, कैटरपिलर कहते हैं इसको हम। फिर उसके बाद बेटा इसमें क्या होगा, एक कवरिंग आ जाएगी, कॉकून कहते हैं इसको हम, प्यूपा बनेगा। अब प्यूपा में धीरे धीरे डेवलपमेंट होते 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 क्या होगा, एक एडल्ट बटरफ्लाई बन जाएगा, ठीक है, या एक एडल्ट हम कह सकते हैं सिल्कवॉर्म बन जाएगा। Silkworm is a butterfly only, ठीक है, तो एक एडल्ट बन जाएगा। तो ये है life cycle of a silkworm. और ये भी बेटा एग्जाम्पल है हमारे किसका, ये भी एग्जाम्पल है हमारे मेटामॉर्फोसिस का। अब देखो एक क्वेश्चन दिया गया है एनसीईआरटी में, भूजो पूछता है कि why do fish and frogs lay eggs in hundreds whereas hen lay only one egg at a time. बेटा मछलियां और जो फ्रॉग्स है इतने सारे अंडे क्यों देते हैं जबकि एक मुर्गी एक टाइम पे एक ही अंडा देता है? तो ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, ये क्वेश्चन आ सकता है, ये क्वेश्चन आता भी है, याद रखना है बेटा आपको। देखिए मुर्गी में होता है इंटरनल फर्टिलाइजेशन, बॉडी के अंदर फर्टिलाइजेशन होता है, उसके बाद वो अंडे देते हैं, है ना, तो फर्टिलाइजेशन का कोई रिस्क उनको नहीं रहता। लेकिन जो फ्रॉग है, जो बेटा फिश है, वो पानी में रैंडमली अपने एग्स रिलीज कर देते हैं। तो हमेशा क्या होता है, हमेशा 50-50 प्रोबेबिलिटी रहती है कि या तो उन अंडों को कोई खा जाएगा या तो उनमें फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। समझ रहे हो, बॉडी के अंदर बेटा फर्टिलाइजेशन हो रहा है तो इतना खतरा नहीं है, बॉडी के बाहर फर्टिलाइजेशन हो रहा है दैट मीन्स उसके दो चांसेस है, कोई दूसरी मछली, कोई दूसरा ऑर्गेनिज्म उसको खा जाएंगे उन अंडों को, या तो क्या होगा, या तो बेटा उनमें फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। तो इसीलिए क्या होता है, फ्रॉग्स और मछलियों में जहां फर्टिलाइजेशन बाहर होता है बहुत सारे, बहुत सारे बेटा एग्स रिलीज होते हैं। जहां फर्टिलाइजेशन बॉडी के अंदर होता है बेटा वहां एग्स बहुत कम रिलीज होते हैं। तो आंसर पहेली ने दे के रखा हुआ है, ठीक है, एनसीईआरटी में ही आंसर है।
Though these animals lay hundreds of eggs and release millions of sperms, all the eggs do not get fertilized and develop into the new individual. ठीक है, अगर हजार अंडे देंगे तो हजार में से सिर्फ पचास अंडे होंगे बेटा जो फर्टिलाइज होंगे, बाकी सारे क्या होंगे? बाकी सारे या तो पानी में बेटा खत्म हो जाएंगे, ठीक है, बह जाएंगे, कोई दूसरा एनिमल उसको खा जाएंगे, ठीक है, या मान लो कोई बैक्टीरिया उसको खा जाएगा, या वो खुद से खराब हो जाएगा, that means बेकार हो जाएंगे। दस, इसीलिए उनको क्या करना पड़ता है, large number of eggs and sperms produce करना पड़ता है ताकि फर्टिलाइजेशन एटलीस्ट हजार में से पचास में तो हो ही सके। इसीलिए वो बेटा हमेशा क्या करते हैं, लार्जर क्वांटिटी में एग्स प्रोड्यूस करते हैं। याद रखना ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, आ सकता है फाइनल्स में, तो हमें ये क्वेश्चन याद रखना है। अब देखो एक छोटा सा टॉपिक दिया गया है आईवीएफ के बारे में, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के बारे में। अब ये बहुत ज्यादा फेमस है बेटा टेस्ट ट्यूब बेबी के नाम से, बट ऐसा कुछ नहीं होता कि टेस्ट ट्यूब में बेबी ग्रो करते नहीं, एक बच्चा बेटा टेस्ट ट्यूब में नहीं बन सकता। एक्चुअली होता क्या है, कुछ कपल्स को दिक्कत होती है, या तो उनमें फर्टिलाइजेशन बॉडी के अंदर नहीं हो पाता, कभी कभार बेटा स्पर्म सेल्स बहुत कम रिलीज होने के वजह से एग तक नहीं पहुंच पाते, तो कुछ भी रीजन हो, कुछ भी रीजन हो, उनमें क्या होता है बेटा, फिटस की डेवलपमेंट नहीं हो पाती। तो ऐसे लोगों के लिए साइंस ने, बायोलॉजिस्ट ने एक नया टेक्निक निकाला जिसको हम कहते हैं in vitro fertilization. That means fertilization outside the body, body के बाहर फर्टिलाइजेशन करना। तो इसमें होता क्या है, देखो प्रोसीजर अगर आप देखोगे, ये मत समझना कि टेस्ट ट्यूब में बेबी ग्रो करते हैं, this is actually a misleading point. इनको हम टेस्ट ट्यूब बेबी कहते हैं, बट एक्चुअली होता क्या है बेटा, सबसे पहले यहाँ पे अगर आप देखोगे एग्स और स्पर्म सेल्स, जो भी डोनर है उनसे स्पर्म सेल्स को कलेक्ट किया जाता है और फिर क्या होता है, फर्टिलाइजेशन करवाया जाता है इन द लेबोरेटरीज। ठीक है, फर्टिलाइजेशन किया जाता है, कहाँ पे किया जाता है बेटा, लेबोरेटरीज में किया जाता है। फिर उसके बाद जाइगोट जब बन जाएगा, जाइगोट जब बन जाएगा, इसको बेटा फीमेल बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है। ठीक है, सीधा बेटा फीमेल बॉडी या मान लो यूटरस के अंदर बेटा इसको इंजेक्ट कर दिया जाता है, इंजेक्शन के थ्रू इसको इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है। उसके बाद नॉर्मल जैसे एक इंसान के बॉडी में बेटा बेबी की डेवलपमेंट होती है, वैसे ही बेबी की डेवलपमेंट माँ के बॉडी के अंदर होता जाएगा। तो ये क्या है बेटा, ये है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, जिसमें सिर्फ और सिर्फ फर्टिलाइजेशन बॉडी के बाहर होता है, बाकी सारे के सारे प्रोसेसिंग बेटा बॉडी के अंदर ही होता है। अब लास्ट पॉइंट है, ठीक है, लास्ट पॉइंट है डॉली के बारे में दिया गया है। डॉली कौन है? डॉली कौन है? कौन है डॉली?
डॉली बेटा एक क्लोन शिप है, ठीक है। क्लोन शिप का मतलब है दो अलग-अलग शिप के जीन्स को मिलाकर इसको बनाया गया था, ठीक है। दो अलग-अलग शीप को ब्रीड करके इसको बनाया गया था। तो डॉली की कुछ इंफॉर्मेशन एनसीईआरटी में है। सबसे पहले तो डॉली क्यों फेमस है, किसने बनाया था, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे बेटा, डॉली एक्चुअली क्या है, एक शिप है जिसके कुछ हिस्सों को, जिसके कुछ डीएनए को हमने छेड़खानी कर दी थी, ठीक है। किसने किया था? Ian Wilmut and his colleague at the Roslin Institute of Edinburgh, Scotland में है। अब यहाँ पे क्या था, सक्सेसफुली क्लोन शिप था, मतलब इसके दो शिप के डीएनए को मिलाकर या दो शिप के बीच में बेटा आर्टिफिशियल क्रॉसिंग, आर्टिफिशियल reproduction करवाकर डॉली की प्रोडक्शन की गई थी। डॉली का जन्म हुआ था फिफ्थ जुलाई 1996 में और ये वो पहला मैमल था। अगर आपको नहीं पता मैमल क्या होता है बेटा, तो मैं बता दूं, मैमल्स आर Animals, ठीक है। Mammals are animals with mammary gland. क्या है? Animals with mammary gland. और मेमोरी ग्लैंड का मतलब है ब्रेस्ट। तो जिस भी Animals में बेटा मिल्क की प्रोडक्शन होती है, जिस भी Animals में ब्रेस्ट होता है, उनको हम कहते हैं मैमल्स। तो डॉली वो पहला शिप था, पहला मैमल था जिसमें क्या था, आर्टिफिशियल क्लोनिंग होता था, आर्टिफिशियल क्लोनिंग होता था, ठीक है। अब देखो वो शिप कौन कौन से थे। पहला शिप था फिन डॉर्सेट शिप। देखो फिन डॉर्सेट शिप को क्लोज करवाया गया स्कॉटिश ब्लैक फेस यू से। दो अलग-अलग शिप थे, इनके बीच बेटा आर्टिफिशियली हाइब्रिडाइजेशन करवाया गया, इतना मत जाओ, आर्टिफिशियली reproduction करवाया गया समझ लो। उसके बाद दोनों के कॉम्बिनेशन से बना डॉली, ठीक है। दोनों के कॉम्बिनेशन से क्या बन गया, डॉली। और डॉली में आप देख सकते हो दोनों के कैरेक्टरिस्टिक्स है। मुंह अगर आप देखोगे थोड़ा इनसे भी मिलते हैं, बॉडी अगर आप स्ट्रक्चर देखोगे इनसे भी मिलते हैं, है ना। तो ये था हमारा पहला clone sheep, that is Dolly. अच्छा, तो इसके साथ बेटा हमारा चैप्टर यही खत्म होता है। आपको कुछ डाउट है तो या डेफिनेटली आप पूछ सकते हो, अदरवाइज कुछ क्वेश्चंस है फटाफट से क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं, क्या कहते हो? कुछ डाउट्स है तो आप यहाँ पूछ सकते हो। Anyone any doubt? NEET batch कब शुरू होगा पता नहीं बेटा, जरूर जल्दी होगा, बहुत जल्दी होगा, ठीक है। पहले 8 का एग्जाम दे लो फिर नीट आ जाना। So anyone? Dolly looks cute, या she is. Okay, so सबको समझ में आ गया sexual reproduction, sexual reproduction in humans, सब कुछ।
What is unisexual? बेटा यूनिसेक्सुअल का मतलब है ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसके बॉडी में बस एक ही सेक्स प्रेजेंट हो, इधर मेल और फीमेल, ठीक है, नो डाउट्स। क्लोनिंग, क्लोनिंग का मतलब बेटा आर्टिफिशियली रिप्रोड्यूस करना, ठीक है, दैट मीन्स अलाउ करना कि हाँ इनको हम आपस में क्रॉस करवा रहे हैं, रिप्रोड्यूस करवा रहे हैं। Next, why butterfly developed indirectly? Mode है बेटा, वाई का कोई कनेक्शन नहीं होता, that's a mode of reproduction. अलग अलग ऑर्गेनिज्म में अलग अलग होता है। बाइसेक्सुअल का मतलब जब एक ही इंडिविजुअल एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर दोनों सेक्सेस प्रेजेंट होंगे, मेल फीमेल, तो उसको हम कहते हैं बाइसेक्सुअल। जैसे कि कुछ प्लांट होंगे उसमें आप देखोगे मेल पार्ट भी है फीमेल पार्ट भी है, ठीक वैसे ही कुछ लोअर Animals होते हैं बेटा, उनमें मेल पार्ट भी होते हैं फीमेल पार्ट भी होते हैं। केंचुआ अर्थवॉर्म देखा है, earthworm is bisexual, male female एक ही ऑर्गेनिज्म एक ही एनिमल के अंदर है, उसको हम बाइसेक्सुअल कहते हैं, ठीक है। उसके बाद नहीं बेटा डॉली मर गई है अब, डॉली, डॉली मर गई है, अब नहीं रही है वो। एनीवेज व्हाट इज मेटामॉर्फोसिस? बेटा मेटामॉर्फोसिस इज द डेवलपमेंट, ठीक है, development of an organism from young one to the adult through different indirect stages, उसको हम कहते हैं मेटामॉर्फोसिस। सॉन्ग बेटा सॉन्ग नहीं, मुझे सर्दी लगी हुई है, आवाज बहुत खराब हो रखा है। एनीवेज ओके, चलो फिर क्वेश्चंस करते हैं फटाफट से, कुछ है लगता है बच्चों को कुछ डाउट्स है नहीं। Set of the reproductive terms are given below. Choose the set has incorrect combination. तो बेटा फटाफट से ऑप्शन बता देती हूँ मैं। Sperm, testis, sperm duct, penis, menstruation, egg, oviduct, uterus, sperm, oviduct, egg, uterus, ovulation, egg, oviduct, uterus. इसमें से कौन सा आंसर है जिसमें गलत ऑप्शन इकट्ठे ऐड कर दिया गया है? ओविपेरस का मतलब बेटा जो अंडे देते हैं, विच ले एग्स। वाइविपेरस का मतलब जो बच्चे पैदा करते हैं, give birth to the young ones, ठीक है। अच्छा, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि ट्रांसजेंडर क्या होता है, है ना बेटा, वो एक क्रोमोसोमल डिसऑर्डर है, वहां तक मत जाओ, वो बहुत ज्यादा हायर कॉन्सेप्ट है। क्रोमोसोम के डिफेक्ट की वजह से ऐसे बच्चे पैदा होते हैं जो मेल भी नहीं होते फीमेल भी नहीं होते, दोनों कैरेक्टर्स उनमें प्रेजेंट होते हैं। ओके, बच्चे कह रहे हैं option three, that is sperm duct, oviduct, egg and uterus. यहाँ पे अगर आप देखोगे तीनों फीमेल के हैं, but this is the part of the male, है ना, तो ये हो जाएगा हमारा answer. In humans the development of fertilized eggs takes place in the human में बेटा फर्टिलाइजेशन एग की डेवलपमेंट कहाँ होती है? ध्यान से देखो, ध्यान से देखो बेटा, in human the development of fertilized eggs takes place in the ovary, testis, oviduct और यूटेरस।
बच्चे कह रहे हैं ओविडक्ट। बेटा क्वेश्चन ध्यान से पढ़ो, ध्यान से। Development of fertilised egg, fertilised egg की डेवलपमेंट कहाँ होगी? फर्टिलाइज्ड एग की डेवलपमेंट कहाँ होगी? ओविडक्ट में बेटा फर्टिलाइजेशन होती है, फर्टिलाइज्ड एग की डेवलपमेंट नहीं होती। ऑप्शन फोर यूटरस, बच्चे की डेवलपमेंट तो यूटरस में ही होगी ना। Option four is the correct answer. हमरे बच्चा थोड़े कंफ्यूज आ गया होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। In the list of animals given below, hen is the odd one out, है ना। आप देखो ह्यूमन बीइंग है, काउ है, डॉग है, हेन है, तो यहाँ पे हेन जो है कुछ यहाँ पे फिट नहीं बैठ रहा है। गाय, कुत्ता और ह्यूमन के बीच हेन बेटा फिट नहीं बैठ रहा है। क्यों नहीं फिट बैठ रहा है भाई? इट अंडरगोज इंटरनल फर्टिलाइजेशन इसलिए, इट इज ओविपेरस इसीलिए, इट इज वाइवेपेरस इसीलिए, इट अंडरगोज एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन इसलिए। What will be the answer बेटा? ह्यूमन में, हैन में, डॉग में और काउ में ये जो हैन है वो ऑड वन आउट का है हो रहे हैं। क्यों? बिकॉज इट इज ओवीपेरस। क्योंकि अगर आप देखोगे बेटा ह्यूमन, काउ, डॉग ये तीनों के तीनों वाइवापेरस है। हैन एक ऐसा लौटा है जिसमें क्या होगा, जिसमें बेटा it will lay eggs, it is oviparous. Yes, very good. चलो और एक क्वेश्चन करते हैं। Animals exhibiting external fertilization produce a large number of gametes. Pick the appropriate region from the following. ठीक है बेटा, क्या है? Animals जिसमें बेटा एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है बहुत सारा गैमेट्स बनाते हैं, वो अभी मैंने पढ़ाया हुआ है। क्यों बनाते हैं? The animals are small in size and want to produce more offspring. Food is available in the plenty of water to ensure better chance of fertilization. Then water promotes production of large number of gametes. ये जो अभी मैंने फ्रॉग का एग्जाम्पल दिया, फिश का एग्जाम्पल दिया कि वो बहुत ज्यादा लार्ज नंबर ऑफ गैमेट्स बनाते हैं, क्यों बनाते हैं? फटाफट से बताओ क्यों बनाते हैं? क्लोनिंग बेटा देखो, क्लोनिंग दोनों कंटेक्स्ट में यूज किया जा सकता है, सेक्सुअल में भी असेक्सुअल में भी। डिटरमाइन करेगा कि आप किस कॉन्टेक्स्ट में उसको यूज कर रहे हो। Anyways, yes, very good, very good. To ensure the better chance of fertilization, है ना, फर्टिलाइजेशन मैक्सिमम हो सके इसीलिए वो क्या करते हैं, लार्ज नंबर ऑफ गैमेट की प्रोडक्शन करते हैं। Okay, very good. So coming to the next question, which of the following statements about reproduction in human is correct? Fertilization takes place externally. Fertilization takes place in the testis. During fertilization, eggs move toward the sperm. Fertilization takes place in the human female. तो बेटा जब हम फर्टिलाइजेशन के बारे में बात करते हैं, इनमें से मुझे फटाफट से बताओ कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नली होता है, फर्टिलाइजेशन टेस्टिस में होता है, फर्टिलाइजेशन में एग बेटा स्पर्म सेल की तरफ मूव करता है, या फर्टिलाइजेशन ह्यूमन फीमेल में होता है।
क्या होगा? यस, वेरी गुड, फर्टिलाइजेशन बेटा ह्यूमन फीमेल के अंदर होगा। इनफैक्ट फर्टिलाइजेशन जो है ओविडक्ट में होगा, ठीक है। Option D here is the correct answer. Okay, next question पे आते हैं। In human beings after fertilization the structure which gets embedded in the wall of the uterus is ovum, embryo, fetus, zygote. थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है ना, कंफ्यूज करने के लिए मैंने डाला है। थोड़ा सा ये एडवांस लेवल का क्वेश्चन है कि बेटा फर्टिलाइजेशन हो गया, होने के बाद यूटरस में जो जाकर चिपकता है क्या है वो? ओवाम है, उसको ओवाम कहेंगे हम, एम्ब्रायो कहेंगे हम उसे, फिटस कहेंगे उसे हम, या जाइगोट कहेंगे, क्या कहेंगे उसको हम? एक्चुअली में अगर आप देखोगे बेटा उसको हम ओवाम तो बिल्कुल नहीं कहेंगे क्योंकि ये फर्टिलाइजेशन से पहले फॉर्म होने वाला चीज है। फिटस भी नहीं कहेंगे क्योंकि अभी तक वो ह्यूमन जैसा बना नहीं है। जाइगोट भी उसको हम नहीं कहेंगे क्योंकि जाइगोट वो पहला सेल है जिससे अब पूरी की पूरी ऑर्गेनिज्म बनेगी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option 2, that is embryo. ठीक है, क्या हो जाएगा? Option 2, that is embryo. Okay, next question. Aquatic animals in which fertilization occur in water are said to be. तो बेटा ये जो पानी में रहने वाले ऑर्गेनिज्म हैं, ठीक है, जिसमें फर्टिलाइजेशन बाहर होता है, उनको क्या कहेंगे? Viviparous without fertilization, oviparous with external fertilization, viviparous with internal fertilization, oviparous with internal fertilization. क्या कहेंगे उनको हम? बेटा फ्रॉग में, फिश में जो एग्स बाहर रिलीज होते हैं उनको क्या कहेंगे? उनको सबसे पहले तो देखो एग्स जो है बाहर रिलीज हो रहा है, एक्सटर्नल अंडे है ना, अंडे प्रोड्यूस हो रहा है, तो ये हो गया oviparous. So option 2 oviparous with external fertilization, ये हो जाएगा हमारा सही आंसर। ठीक है, okay, next question. After fertilization the resulting cell which give rise to the new individual is the. Fertilization के बाद जो पहला सेल बनेगा जिससे पूरी की पूरी ऑर्गेनिज्म की डेवलपमेंट होगी उसको हम क्या कहेंगे भाई? एम्ब्रायो कहेंगे उसको, जाइगोट कहेंगे, ओवाम कहेंगे या फिटस कहेंगे? फिटस मैं बोल चुकी हूँ बेटा, फिटस जब एक ह्यूमन लाइक आकार बन जाता है उसको फिटस कहेंगे। जाइगोट पहला सेल है, ठीक है, तो क्या कहेंगे उसको हम? The correct answer is fertilization के बाद जो पहला सेल बनेगा जिससे एक पूरी की पूरी एम्ब्रायो, पूरी की पूरी फिटस बनेगा, उसको हम कहेंगे zygote. Option 4 here is the correct answer. Okay, अब देखो एक डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है, ये एनसीईआरटी में भी है डायग्राम बेटा। क्वेश्चन क्या है, हमें अच्छे से स्टेटमेंट को पढ़ना है और फिर एबीसी लिखना है। तो यहाँ पे देखो बेटा, the part which produce female gamete, फटाफट से आंसर कर दो, कौन सा पार्ट होगा जो बेटा फीमेल गैमेट प्रोड्यूस करेगा?
फीमेल गैमेट कहाँ प्रोड्यूस होगा? फीमेल गैमेट बेटा यहाँ प्रोड्यूस होगा, है ना। सो, यहाँ पे नंबर ए का आंसर क्या हो जाएगा? Ovary. Ovary is the correct answer, है ना, ओवरी में फॉर्म हो जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, the part where development of the baby takes place. कौन सा हिस्सा है, कौन सा पार्ट है जिसमें बेटा बेबी की डेवलपमेंट होगी? कहाँ होगी बेबी की डेवलपमेंट? कहाँ होगी बेबी की डेवलपमेंट? यूटेरस में होगा, है ना, जाहिर सी बात है, तो इट इज यूटेरस। फिर देखिए, the part through which the developing embryo passes to reach the uterus, तो कौन सा हिस्सा होगा बेटा? इट इज दी ओविडक्ट, है ना, ओविडक्ट के थ्रू वो पास होगा, सो इट इज ओविडक्ट। हो गया, हमें अपना आंसर मिल गया एबीसी। अब पार्ट बी देखिए, explain the future development of the embryo that would takes place after it get embedded in the uterus. तो इसमें बेटा मैं आपको बस बता देती हूँ, लिखना आपको खुद से है। लिखना क्या है कि after the implantation, after its attachment, ठीक है, throughout the period of 9 month the fetus will develop different organs, different parts of the body until it get developed into an entire organism. हमें कुछ इस तरीके से अपना आंसर फ्रेम करना है, ठीक है। सो बेटा we had an wonderful session today. सबको आई होप समझ में आ गया होगा। कुछ डाउट्स होंगे डेफिनेटली आप किसी भी माध्यम से मुझे पूछ लेना, I will definitely try to answer. यहाँ बेटा जो जो डाउट्स मुझे दिखे आई ट्राइड कि मैं आपको उसी टाइम क्लियर करती जाऊँ, ठीक है। So it's really nice to meet every one of you and again first of all आज पहला लेक्चर था, आगे आप मिलते रहेंगे। फिर भी कह देती हूँ बेटा जिसका ऑलरेडी एग्जाम शुरू हो चुका है या होने वाला है, best of luck to every one of you. Thank you and have a very nice week ahead. Tata.